नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GYAN SAMMAAN के मंच पे। हम लोग यहाँ मैथमेटिक्स देख रहे थे और इस क्रम में हम लोग यहाँ दो यूनिट कवर कर चुके हैं। पहला था आपको नंबर सिस्टम और नेक्स्ट हम लोग देखे थे एक छोटा सा टॉपिक और HCF and LCM। ये दोनों टॉपिक कंप्लीट है। मैं इसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप सभी जाकर देख लेंगे। ये जो है आपको मैथमेटिक्स का जीरो टू हीरो सीरीज चल रहा है। तो यहाँ पे जो है बेसिक, बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट किया जाएगा, यानी जिनको कुछ भी नहीं पता है वहाँ से लेके हम लोग एडवांस लेवल तक पहुँचेंगे, ताकि आप जो है किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएँ। चाहे आप कोई सा भी एग्ज़ाम लिख रहे हो, ये टॉपिक आपके लिए काफ़ी ही महत्वपूर्ण है। यदि मैं स्पेशली बात करूँ, आप कोई भी एग्ज़ाम लिख रहे हैं तो उसके लिए क्या होती है, अर्थमेटिक जो है काफ़ी आपके लिए इम्पॉर्टेंट होती है। और अर्थमेटिक में यदि मैं बात करूं तो इसका जो है बेसिक पिलर कौन सा है, यानी अर्थमेटिक का बेसिक कौन सा है, तो अर्थमेटिक का बेसिक यही है, नंबर सिस्टम हो गया। और जो आज हम लोग करने वाले हैं चैप्टर percentage, यदि आप अच्छे से सीख लिए, अच्छे से इसको अप्लाई कर लिए, तो आगे आने वाले दो तीन चैप्टर में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। जैसे profit and loss, SI CI, समय काम और दूरी, ये सब जितने भी चैप्टर हैं ये percentage का कंसेप्ट यूज करके यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व किए जाते हैं। तो इसे बहुत ध्यान से देखेंगे, एक एक कंसेप्ट को अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे। जिनको भी वीडियो स्लो लग रहा होगा वो वीडियो को थोड़ा फास्ट करके देख सकते हैं। इससे पहले मैं एक और आपको जानकारी दे दूं कि जो लोग भी नए चैनल पे हैं वो लोग जो है यहाँ पे जाके फिजिक्स से रिलेटेड सारा कंसेप्ट यहाँ पे कवर किया गया है। स्पेशली मैं फिजिक्स की बात कर रहा हूँ साइंस में, और आप सभी को पता ही है कि सारे एग्जाम के लिए फिजिक्स कितना इंपॉर्टेंट है। तो चाहे आप साइंस बैकग्राउंड से हैं या नहीं हैं, दोनों को ध्यान में रखते हुए जो वीडियो बनाया गया है इसमें आपको कंसेप्ट के साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व किया गया है। तो उस जो है सीरीज को आप जाकर देख लें, वहाँ पे अप्रॉक्स आपको आठ वीडियो पड़ी है। और जिन्हीं को किसी भी टॉपिक में डाउट होगा वो लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, उन सारे जो है क्वेरी को लेके एक जो है हम सेपरेट वीडियो बना देंगे। वैसे ध्यान में रखा गया है तो आप, आपका जो है कोई कंसेप्ट वहाँ से मिस ना हो और सारे क्वेश्चन को आप इजीली कर सके, तो उसे ज़रूर जाके देखेंगे। ठीक है, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना आज का नेक्स्ट लेक्चर percentage. ओके, चलिए देखिए, सबसे पहला जो है क्वेश्चन दिमाग में ही आता है कि percentage होता क्या है, प्रतिशत होता क्या है। ठीक है, percentage हम लोग किसको बोलते हैं, देखिए यहाँ पे डिफिनीशन, पहले टेक्निकल डिफिनीशन समझ लेते हैं, फिर हम लोग प्रैक्टिकल इसका मीनिंग समझ लेंगे।
प्रतिशत जो है, देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ये गणित में किसी अनुपात को व्यक्त करने का एक क्या है, तरीका है। प्रतिशत शब्द लैटिन भाषा के परसेंटम से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है प्रति सौ या प्रति सैकड़ा। जैसे कि एक प्रतिशत का मीनिंग क्या होता है, एक बटा सौ, और इसका चिन्ह जो है ये आपको दिख रहा है। यानी बेसिक की कहानी यही है कि प्रतिशत का मीनिंग क्या होता है आपका, तो प्रतिशत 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 का आपको मीनिंग क्या होता है, प्रति सौ में, ठीक है, यानी सौ में कितना, ठीक है। जैसे मैं बोल रहा हूँ एक प्रतिशत, तो इसका मतलब क्या हुआ, एक बटे सौ, यानी सौ में एक। मैं बोल रहा हूँ यदि मान लीजिए पैंतीस प्रतिशत, थर्टी फाइव प्रतिशत, इसका मतलब क्या हो गया, सौ में कितना, थर्टी फाइव, ठीक है। तो ये प्रतिशत का जनरल मीनिंग है, ये इसका सिंबल होता है, ठीक है। इसको जो है नोट करने के लिए हम लोग ऐसे लिखते हैं। तो ये लेक्चर जो है बिल्कुल बेसिक से चलेगा, तो जिनको भी स्लो लगे मैं पहले ही बता दिया हूँ, फास्ट करके देख सकते हैं, और जो भी रिवीजन पर्पज से देख रहे हैं वो इसको फास्ट करके देख सकते हैं। जैसे ही हम लोग कंसेप्ट कवर करेंगे तो हम लोग डायरेक्ट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे जो आपके ऑलरेडी एग्जाम में पूछे गए हैं। आई थिंक आप सभी परसेंट का मीनिंग समझ चुके होंगे। अब आप देख ही पा रहे होंगे कि प्रतिशत का महत्व तो हमारे जीवन में कितना है। यदि मैं एग्जाम पर्पज़ के अलावा बात करूं तो प्रैक्टिकल लाइफ में भी इसका काफ़ी इस्तेमाल होता है। चाहे आप कोई व्यवसायी हो या आप गृहिणी हो, हर एक वर्ग के लिए ये क्या है, काफ़ी इम्पोर्टेंट है। जैसे मैं एक आपको एग्जाम्पल बताता हूँ। आप जब भी मॉल वगैरह में कभी जाते होंगे कुछ खरीदने के लिए, तो वहाँ पे कभी-कभी देखते होंगे कि लिखा रहता है आपको fifty percent plus fifty percent, offer में लिखा रहता है महा offer fifty percent plus fifty percent. अब इतना तो बेसिक सबको पता ही होता है कि पचास प्लस पचास कितना होते हैं, सौ परसेंट। तो कुछ लोग समझ जाते हैं कि ये सौ परसेंट छूट है, यानी ये क्या वस्तु फ्री में मिल रही है। जी नहीं, बिल्कुल कहानी ऐसी नहीं है। जनरली होता क्या है, जैसे मान लीजिए कोई वस्तु आपका जो है, किसी वस्तु का कीमत जो है पाँच सौ रुपया है, ठीक है, तो पाँच सौ का क्या देगा, पहले आपको फिफ्टी परसेंट छूट देगा, ठीक है। तो पाँच सौ का फिफ्टी परसेंट यदि छूट आप निकालेंगे तो आपका वस्तु कितना का बन जाएगा। देखिए अभी हम परसेंट जब कर लेंगे तो आप इजीली कर पाएंगे, अभी जस्ट समझने के लिए देख ले, पाँच सौ का फिफ्टी परसेंट कितना होगा, तो फिफ्टी परसेंट का मतलब हमने अभी बताया था कि पचास बटे सौ, ये दो शून्य से दो शून्य कैंसिल, और ये कितना आ गया पाँचा पच्चीस, और ये एक शून्य, यानी दो सौ पचास रुपये हो गया। अब देखिए नेक्स्ट जो है दो सौ पचास आपका हो गया ये। अब दो सौ पचास का फिर क्या है, फिफ्टी परसेंट है, तो इसका आप अब फिफ्टी परसेंट फिर से निकालेंगे तो दो सौ पचास का फिफ्टी निकालेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, एक सौ पच्चीस रुपये। इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो वस्तु है पाँच सौ का वस्तु आपको कितना में दिया जाएगा, एक सौ पच्चीस रुपये में। फिफ्टी परसेंट प्लस फिफ्टी परसेंट का मीनिंग क्या हो गया, एक सौ पच्चीस। आई थिंक सभी को ये बात क्लियर हो गई होगी। तो आप देख सकते हैं percentage का महत्व क्या है, और साथ साथ मैंने बता ही दिया कि इसको हम एक बेसिक पिलर कहें तो कोई अतिशयोक्ता नहीं होगी। चलिए तो आगे हम लोग देखते हैं, ठीक है। आप लोग समझ गए percentage क्या होता है, ठीक है। अब देखिए, अब जैसे आप देखते होंगे कि आप जब एग्ज़ाम वगैरह में बैठते होंगे तो आपका मार्क्स आता होगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए कोई एग्ज़ाम है सौ मार्क्स का, ठीक है, आप गेन किए कितना, फोर्टी सेवन मार्क कोई गेन किया, तो आपसे पूछा जाता है कि आप बताइए कितने प्रतिशत मार्क्स लेके आए हैं। देखिए आप मार्क्स ऑब्टेंड जो है ऊपर लिखते हैं, टोटल मार्क्स क्या करते हैं नीचे लिखते हैं, और इसमें सौ से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो आप percentage में चेंज कर पाते हैं। यानी बेसिक सा मैं मीनिंग बता रहा हूँ, यदि आपका किसी एग्जाम में आप यदि सैंतालीस नंबर आप प्राप्त किए हैं तो percentage में क्या होगा, तो ऑब्टेंड मार्क्स हम लोग ऊपर लिखते हैं, जो भी आप गेन किए हैं, टोटल मार्क्स यहाँ पे नीचे लिखे, ये क्या होता है आपका टोटल होता है, ठीक है। और ये आपका फोर्टी सेवन क्या है, ये आपका ऑब्टेंड मार्क्स है, यानी जो भी आप प्राप्त किए हैं, और इसमें आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो आपका आंसर बन जाता है। तो यहाँ देखिए आपको हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल हो जाएगा, तो आप कितने मार्क्स लेके आए हैं, फोर्टी सेवन परसेंट लेके आए हैं। अब चलिए एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए किसी एग्जाम में जो है आपका यदि ट्वेल्व मार्क्स आया है, ठीक है, टोटल एग्जाम आपका कितने मार्क्स का है, मान लेते हैं पचास मार्क्स का आपका एग्जाम है, ठीक है। तो आपका एग्जाम कितने का है, पचास का है, ठीक है। तो हमने क्या बताया, टोटल आपको नीचे लिखना है, ठीक है। आपको प्राप्तांक कितना है आपका, तो ये है बारह। percentage में चेंज करना है तो इसके लिए क्या करना है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है। ध्यान देंगे जब भी फ्रैक्शन से percentage में चेंज करना है तो आपको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो ये देखिए आपका टोटल मार्क्स था कितना, कुल मार्क्स पचास आया कितना आपका, ऊपर लिख दिए बारह इंटू सौ। अब देखिए percentage में चेंज कीजिए क्या हो जाएगा, वन शून्य से वन शून्य यहाँ कैंसिल, फाइव टू जा टेन, और ये बारह दूना कितना हो गया चौबीस, यानी आपका कितना परसेंट मार्क्स आया, ट्वेंटी फोर परसेंट। क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, जब भी आपको percentage निकालना हो तो टोटल को नीचे रख देंगे और जो भी आप प्राप्त किए हैं यानी जो भी आपका ऑब्टेन मार्क्स है उसको क्या करेंगे ऊपर रख देंगे और हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको क्या आ जाएगा, percentage में आपका मार्क्स आ जाएगा। इतना तो स्पष्ट हो ही गया होगा, ठीक है। चलिए अब <clears throat> next देखते हैं हम लोग। जैसे यहाँ पे देखिए एक एग्जाम्पल है, आप बताइए कि 600 का जो है, अब दूसरा क्वेश्चन ले लेते हैं, चलिए, ठीक है। पहला हमने केस देख लिया, केस दो क्या है कि आपका जो है कोई एग्जाम है, मान लीजिए 600 नंबर का है, ठीक है, और जब कोई बच्चा आता है, ठीक है, तो उससे आप पूछते हैं कि आपका मार्क्स जो है कितना आया है, तो वो बताता है कि मेरा मार्क्स जो है वो अस्सी परसेंट आया है। कितना आया है, अस्सी परसेंट आया है। अब आप जानने के इच्छुक है कि आखिर इसका मार्क्स जो है आया कितना है। आपको ये बात पता है कि टोटल इसका 600 का एग्जाम है, लेकिन वो बच्चा क्या आपको आंसर दिया कि हमारा मार्क्स कितना आया है, अस्सी परसेंट। आप जानना चाहते हैं कि एग्जैक्ट उसका मार्क्स आया कितना है अंकों में, तो उसके लिए क्या करेंगे, सिंपल कुछ नहीं, आपको विशेष इस यहाँ काम करना है, टोटल मार्क्स को लिख दे, ठीक है, कितना मार्क्स आया है उसका अस्सी परसेंट, यानी अस्सी लिख दिए। और परसेंट का मीनिंग हम क्या बताएँ, सौ में कितना, तो नीचे क्या कर देंगे, सौ लिख देंगे। ये शून्य से शून्य, दो शून्य से दो शून्य कैंसिल हो गया, एट सिक्स का कितना हो गया यहाँ पे देखिए फोर्टी एट हो गया, ठीक है, और एक जीरो का जीरो, यानी उस बच्चे का कितना मार्क्स आया है, चार सौ अस्सी मार्क्स आया है। बच्चा आपसे ऐसे भी बोल सकता था कि मेरा चार सौ अस्सी मार्क्स आया है, ठीक है, और आप जानने के इच्छुक होते कि आखिर इसका कितना परसेंट आया है, ठीक है। गांव में लोग जो है भाषा समझते हैं कि भाई इतना परसेंट, नब्बे परसेंट, अस्सी परसेंट, तो आखिर percentage कितना होगा। तो आप यहाँ पे क्या करते हैं, ठीक है, तो आपको यदि मार्क्स ऑब्टेंड पता है, टोटल मार्क्स पता है, तो percentage भी निकाल सकते थे। तो हमने आपको तरीका क्या बताया था, आप ऑब्टेंड मार्क्स जो है, प्राप्त जो है मार्क्स ऊपर रख दें और नीचे क्या करेंगे, टोटल मार्क्स रख देंगे और इसमें हंड्रेड से सिंपल मल्टीप्लाई कर देंगे। देखिए दो शून्य से दो शून्य कैंसिल, और छः अट्ठे कितना होता है आपको अड़तालीस, और एक जो जीरो तो यहाँ पे है ही, तो आपका कितना आ गया, अस्सी परसेंट आ गया। तो I think अब सारे लोग समझ गए होंगे, ठीक है। बाकी किसी को अगर इस चैप्टर से रिलेटेड यदि किसी क्वेश्चन में डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में लिखेगा, ठीक है, हम लास्ट में उसको बाद में सॉल्व करेंगे। ये सब हो गया। अब एक चीज़ और इस चैप्टर में हम लोग देख लेते हैं, इसके बाद हम लोग एक एक कंसेप्ट स्टार्ट करते हैं, ठीक है। हम लोग देखते हैं आपको फ्रैक्शन टू percentage, ठीक है। हम लोग क्या देखते हैं, फ्रैक्शन टू percentage, ठीक है। फ्रैक्शन से percentage में कैसे चेंज करें, या हम लोग दोनों यहाँ पे देखेंगे, फ्रैक्शन से percentage में कैसे चेंज करें और percentage से फ्रैक्शन में कैसे चेंज करें। यदि ये चीज़ आपको आ गया तो आप देखना कुछ क्वेश्चन आपसे चुटकियों में सॉल्व हो जाएंगे, बड़े बड़े क्वेश्चन बिल्कुल ईजिली तरीके से आप सॉल्व करेंगे। अब देखिए जैसे यहाँ पे दिया है वन बाई वन, क्या है यहाँ पे फ्रैक्शन है, आप सभी को पता ही है फ्रैक्शन किसको बोलते हैं। फ्रैक्शन में क्या होता है, एक न्यूमरेटर होता है, एक डिनोमिनेटर होता है, यानी ये क्या होता है, एक आपका अंश होता है, ठीक है। भिन्न, फ्रैक्शन कहने का मतलब क्या हुआ, भिन्न, तो भिन्न इक्वल टू क्या होता है, अंश अपन हर। इसलिए मैं बताया जो लोग भी वीडियो नहीं देखे हैं नंबर सिस्टम को जाके देख ले, बिल्कुल जीरो लेवल से बताया गया है। वीडियो थोड़ी सी लंबी है, अप्रॉक्स चार घंटे की वीडियो है, ठीक है, लेकिन जीरो लेवल से आपको बताया गया है। वो वीडियो आप देख ले तो आपको जो है नंबर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो मैथमेटिक्स में क्या होता है, चैप्टर का एक दूसरे से लिंक होता है, तो आप बिल्कुल सीक्वेंस में देखेंगे, प्रॉपर मैनर में देखेंगे, तब आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, ठीक है। तो देखिए भिन्न जो है क्या होता है, अंश अपन हर। तो हमने बताया भिन्न को percentage में चेंज करें, प्रतिशत में, या प्रतिशत को भिन्न में, ये आपको आ गया तो आपका क्वेश्चन जो है आसान हो जाएगा। जैसे देखें यहाँ पे वन बाई वन है, इसको परसेंट में चेंज करना है, ठीक है, वन बाई वन तो हमने क्या बताया था, परसेंट में चेंज करने के लिए हंड्रेड से गुना कर देते हैं, तो देखिए हंड्रेड परसेंट आ गया, कोई दिक्कत नहीं। अब वन बाई टू है, ठीक है, वन बाई टू है, इसको percentage में चेंज करना है, तो क्या करेंगे, percentage में चेंज करने के लिए हंड्रेड से गुना, दो से ये पचास बार में कट गया, पचास परसेंट आ गया। वन बाई थ्री है, इसको भी percentage में चेंज करना है, क्या हो जाएगा, one by three into hundred, ये कितना आ जाएगा आपको तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट। एक बटा चार है, आपको percentage में चेंज करना है, क्या करेंगे, एक बटा चार में सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आ गया, चार से यदि आप इसको किए ट्वेंटी फाइव, यानी आपका ट्वेंटी फाइव परसेंट आ गया। तो आप सभी को तो आपने बता ही दिया कि आप भिन्न से percentage में कैसे चेंज करेंगे, जो भी भिन्न है उसमें हंड्रेड में मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये आप सीरीज याद रखेंगे, आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। यदि किसी क्वेश्चन में बोलता है साढ़े तैंतीस परसेंट, तो आप जो है वहाँ पे फ्रैक्शन में one by three direct use कर लेंगे। पच्चीस परसेंट बोलता है तो वन बाई फोर यूज कर लेंगे। अब इसका मीनिंग क्या होता है, कैसे हम इसको क्वेश्चन में अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो जैसे देखिए वन बाई फोर का percentage में कन्वर्जन कितना है, ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। ये तो इतना आपको आता ही है, वन बाई फोर में हंड्रेड से करेंगे तो अब देखिए वन बाई फोर में हम मल्टीप्लाई किए हंड्रेड से तो ट्वेंटी फाइव आ गया। हम बता रहे हैं कि इसका मीनिंग क्या हो गया। ये क्या होता है, ये आपका टोटल होता है, हमने पहले ही बताया। ये आपको क्या होता है, टोटल होता है, यानी ये क्या होता है आपका कुल। ये क्या होता है, ऑब्टेन्ड होता है, हमने बताया था ये क्या होता है आपको ऑब्टेन्ड होता है, यानी जो भी प्राप्त है। इसका मीनिंग यहाँ पे ये हुआ कि ये चार का, चार का यदि आप पच्चीस परसेंट निकालेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा। इतना बात समझ में आ गया तो आपका पूरा चैप्टर आसान हो जाएगा। ये क्या होता है, टोटल, ठीक है, यानी चार का आप पच्चीस परसेंट निकालेंगे तो एक होगा। आप ऐसे भी समझ सकते हैं। देखिए फोर जो है ये पूरा है, तो कोई भी नंबर क्या होता है जब पूरा होता है तो हंड्रेड परसेंट के इक्वल होता है। कितने के इक्वल होता है, हंड्रेड परसेंट। देखिए percentage में क्या होता है, हंड्रेड परसेंट होता है और फ्रैक्शन में जो है वन होता है, ठीक है। दोनों बातों को ध्यान रखेंगे। फ्रैक्शन में जो है पूरा वन होता है और percentage में हंड्रेड होता है। तो मैं अभी क्या बताया आपको, चार जो है क्या है, टोटल है, तो ये कितने के इक्वल है, हंड्रेड परसेंट के इक्वल है। तो आप एक एक नियम से यहाँ से बता भी सकते हैं। एक कितने के इक्वल होगा, तो सौ बटे चार, इसका मतलब क्या हुआ, ट्वेंटी फाइव परसेंट। मेरा यहाँ पे कहने का तात्पर्य ये है कि ये जो नीचे नंबर दिया होता है फ्रैक्शन में, जो नीचे आपको नंबर दिया होता है फ्रैक्शन में, इसका आप यदि ट्वेंटी फाइव परसेंट निकालेंगे तो ये नंबर आएगा। अब हम क्वेश्चन में जैसे ही इसको अप्लाई करेंगे आपको वहाँ पे क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इतना बात आप समझ के ध्यान रखें, बाकी इस सीरीज को याद रखेंगे, ठीक है। अब आप चाहे तो कन्वर्ट भी कर सकते हैं या चाहे तो याद कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि आप बहुत फास्ट क्वेश्चन को बनाना तो याद कर लें। जैसे वन बाई एट को जो है कितना लिखेंगे, अब देखिए वन बाई एट को कन्वर्ट करने के लिए क्या करना होगा, one by eight into hundred. अब यहाँ देखिए टू फोर जाए एट, यहाँ हो गया ये पचास, ये फिर हो जाएगा पच्चीस और ये हो जाएगा दो। अब इसको डिवाइड करेंगे आप दो को पच्चीस में तो कितना आ जाएगा, दो से बारह, चौबीस, एक, यानी कितना आ गया एक।
या बारह आ गया तो बारह पूर्णांक एक बटा दो, इतना हो गया बारह पूर्णांक एक बटा दो, ठीक है। तो आप चाहें तो डायरेक्ट इसको याद रख सकते हैं। अब देखिए एक बटा आठ को हम साढ़े बारह परसेंट लिखते हैं। अब क्वेश्चन में जैसे मेंशन करेगा साढ़े बारह परसेंट, तो इसके बदले हम एक बटा आठ यूज कर सकते हैं। एक बटा नौ के बदले क्या लिखते हैं, ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ। एक बटे दस का मतलब दस परसेंट हो गया, एक बटा बीस का मतलब पाँच परसेंट हो गया। अच्छा, अब आपसे मैं पूछ दूं कि बताइए दो बटे बीस का मतलब क्या होगा, percentage में बताइए। आपको पता है एक बटे बीस का मतलब, तो दो बटे बीस का मतलब क्या हो गया, दस परसेंट हो गया, सिंपल सा, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक बटा हंड्रेड का मतलब कितना हुआ, एक परसेंट हुआ। दो बटे तीन का मतलब क्या हुआ, दो बटे तीन में हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे आपका कितना आ जाएगा, सिक्सटी सिक्स पूर्णांक दो बटे तीन परसेंट। चार बटे पाँच का मतलब कितना हुआ, अस्सी, ठीक है। देखिए एक बटे पाँच का मीनिंग क्या था, एक बटे पाँच को आप निकाल रहे थे कितना आ रहा था, बीस परसेंट, ठीक है। तो यहाँ से आपको चार बटे पाँच निकालना था, तो फोर टाइम्स कर रहे हैं तो इसमें फोर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, वही है। थ्री बाई फोर का मीनिंग क्या हो गया, देखिए वन बाई फोर का मीनिंग क्या था, अभी हमने देखा था वन बाई फोर का मीनिंग था ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो आपको निकालना है थ्री बाई फोर, यानी थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इधर भी थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। यदि एल एच एस में आप देखिए, मैं आपको क्या बताना चाह रहा था कि वन बाई फोर का मीनिंग कितना है, आप percentage में जब चेंज कर रहे हैं तो कितना आ रहा है, ट्वेंटी फाइव percentage, ठीक है, ट्वेंटी फाइव प्रतिशत आ रहा है। तो देखिए वन बाई आपको फोर का मीनिंग ये है। अब हम बता रहे हैं कि आप बताइए मेरे को थ्री बाई फोर का मीनिंग, ठीक है। तो आप क्या देख पा रहे हैं, इसमें हम थ्री से मल्टीप्लाई किए हैं तो राइट साइड में थ्री से करना होगा, तो ट्वेंटी फाइव में आप थ्री से मल्टीप्लाई जब करेंगे तो कितना आ जाएगा, सेवेंटी फाइव। अब चलिए मैं आपसे पूछ देता हूँ, आप बताइए फाइव बाई फोर का मीनिंग क्या होगा। तो आप देखिए वन बाई फोर का मीनिंग ट्वेंटी फाइव है, इसमें हम फाइव से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो इधर भी क्या करना होगा, फाइव से मल्टीप्लाई। तो ट्वेंटी फाइव में यदि फाइव से मल्टीप्लाई कीजिएगा तब का क्या आ जाएगा, वन ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। ये सारी बातें आप लोगों को समझ में आ गई होगी। तो बेसिक इतनी ही सारी बातें थी, हम सारा डिस्कस कर दिए। अब डायरेक्ट हम लोग टाइप ऑफ क्वेश्चन में आते हैं और वहाँ से हम लोग सारे टाइप को कवर करते हैं जितने तरह के पॉसिबल क्वेश्चन इस चैप्टर से बनते हैं। तो ये percentage टू फ्रैक्शन आप ध्यान रखेंगे। चलिए कुछ और यहाँ पे फ्रैक्शन है, इनको भी ध्यान रखेंगे। एक बटा पाँच का मीनिंग बीस परसेंट हो गया, एक बटा छः का जो हो गया सोलह पूर्णांक दो बटे तीन हो गया, एक बटे सात का जो है चौदह पूर्णांक दो बटे सात हो गया, एक बटा पच्चीस का मीनिंग यहाँ पे क्या है, चार परसेंट है। एक बटा चालीस देखिए, एक बटा चालीस क्या हो जाएगा यहाँ पे, देखिए एक बटे चालीस, एक बटे चालीस इंटू हंड्रेड, ठीक है, तो क्या हो जाएगा ये देखिए दो पूर्णांक एक बटे दो आ जाएगा, ठीक है।
देखिए यहाँ पे एक और मैं कन्वर्ट करके बता देता हूँ। जैसे देखिए एक बटे चालीस था, एक बटे चालीस को परसेंट में चेंज करना था तो आपको क्या करना है, हंड्रेड में मल्टीप्लाई करना है। एक शून्य से एक शून्य कैंसिल, ये दो दूनी चार हो गया, ये दो पचे दस, ठीक है। अब ये कितना आ गया, पाँच बटे दो आ गया, ठीक है। इसको आप जो है क्या लिख सकते हैं, पाँच बटे दो भी, या दो दूनी चार, यहाँ पे चार आ गया, एक, यानी एक पूर्णांक, सॉरी यहाँ पे दो आया है तो दो पूर्णांक एक बटे दो परसेंट कितना हो गया, दो पूर्णांक एक बटे दो परसेंट, ठीक है। तो मैं बताया कि आप चाहे तो इसको डायरेक्टली याद रख सकते हैं। यहाँ पे जैसे देखें एक बटा चालीस का मीनिंग, एक बटे पचास का दो परसेंट हुआ, पाँच बटे आठ का मीनिंग हो गया सिक्सटी टू पूर्णांक एक बटा दो, दस बटे ग्यारह का मतलब नब्बे पूर्णांक दस बटा ग्यारह और चार बटा पच्चीस का मतलब सोलह परसेंट, ठीक है। अब एग्जाम में आपको जो है डायरेक्ट किसी क्वेश्चन में सोलह परसेंट अगर लिखा हुआ दिखेगा तो उसके बदले आप चार बटे पच्चीस यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग देख लिए भिन्न को हम लोग प्रतिशत में कैसे बदलते हैं, हम लोग प्रतिशत को भिन्न में देख लिए, भिन्न को प्रतिशत में देख लिए। देखिए जब भी भिन्न को आपको प्रतिशत में बदलना है तो क्या करना होता है, सौ से गुना। देखिए वन बाई टू था, हमको प्रतिशत में बदलना था, क्या कर रहे थे, सौ से गुना। बस सिंपल से याद रखेंगे कि भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए क्या करेंगे, सौ से गुना। अच्छा, जो मैं रेफरेंस बुक यहाँ पे यूज कर रहा हूँ ये आपको दृष्टि पब्लिकेशन का बुक है ये, ठीक है। क्योंकि मेरे पास क्या है अभी कंटेंट जो है बनाने के लिए टाइम नहीं है, ऐसे कंटेंट तो अपने पास बहुत है, बट यहाँ पे मैं यूज कर रहा हूँ, बाकी जो भी एक्स्ट्रा कंसेप्ट होगा मैं इसमें ऐड करके आपको बता दूंगा। रेफरेंस के लिए मैं ये बुक यूज कर रहा हूँ। चलिए, तो मैं क्या आपको बताया अभी, यदि भिन्न को आपको प्रतिशत में बदलना है क्या करना होगा, सौ से गुना करना होगा, ठीक है। जैसे आप देख ही लिए हम लोग एक काम कर चुके हैं, तीन बटा पाँच को बदलना है सौ से गुना कीजिए साठ परसेंट, बारह बट दो बटे बारह को बदलना है सौ से गुना कीजिए तेरह पूर्णांक एक बटा तीन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि प्रतिशत को भिन्न में बदलना हो तो क्या करेंगे, सिंपल सा बात है, प्रतिशत को भिन्न में बदलना हो तो आप सौ से भाग दे देंगे, ठीक है। भिन्न को यानी फ्रैक्शन टू प्रतिशत जो है करना था तो आपको गुना करना था सौ से, तो अब जो है आपको यदि percentage to percentage to fraction करना है तो क्या कर दीजिए, सौ से डिवाइड कर दीजिए, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो यही काम करेंगे, जैसे चालीस परसेंट को आपको बदलना है भिन्न में, क्या दिक्कत है, चालीस परसेंट को आपको भिन्न में बदलना है तो चालीस डिवाइड बाई हंड्रेड कर दीजिए, वन शून्य से वन शून्य कैंसिल हो गया, दो दूनी चार और दो पच्चीस दस यानी दो बटे पाँच आ गया, ठीक है। अब इसमें कोई डाउट तो आप लोग को रह नहीं गया होगा। अब आइए क्वेश्चन करते हैं हम लोग, टाइप वन देखते हैं, ठीक है। टाइप वन कैसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, बेसिक सारे कंसेप्ट हम लोग कवर कर लिए। देखिए यदि ए का बी परसेंट ज्ञात करना हो तो हम एक फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई करते हैं, ए इंटू बी परसेंट का A into B by hundred, ठीक है। सिंपल सा बात है, ए का बी परसेंट आपको निकालना हो, ठीक है। जैसे देखिए एग्जाम्पल देखिए समझ में आ जाएगा आपको, अस्सी का आपको तीस परसेंट निकालना है तो कितना का निकालना है, अस्सी का कितना परसेंट निकालना है जी, तीस परसेंट। तो आपको कुछ नहीं करना है, अस्सी इंटू तीस बटा क्या कर देना है, हंड्रेड। सिंपल सा बात है, देखिए अस्सी का तीस परसेंट निकालना है ना, तो अस्सी ठीक है। का का मीनिंग क्या होता है हिंदी में? मल्टीप्लाई। और तीस प्रतिशत का तो मीनिंग आपको ऑलरेडी पहले ही पता है, तीस बटे हंड्रेड, यही होता था, कोई डाउट नहीं है। तीस प्रतिशत को फ्रैक्शन में क्या लिखते थे? तीस बटे हंड्रेड। अब क्या कीजिए, शून्य से शून्य कैंसिल, एक और शून्य से एक और शून्य कैंसिल, और ये आठ तरीका कितना हो गया आपको? चौबीस। तो आपका आंसर क्या आ गया? चौबीस। कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो सिंपली मल्टीप्लाई करके हंड्रेड से डिवाइड कर देते हैं। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। हम लोग अभी टाइप वन देख रहे हैं, ठीक है। कुछ हम लोग क्वेश्चन यहाँ पे और देखेंगे। देखिए अभी सेकंड क्वेश्चन है, ठीक है। आप जो है, मैं आपको फर्स्ट लेक्चर में ही बता दिया था कि जब भी आप मैथमेटिक्स का लेक्चर देख रहे हैं तो आप जो है कलम कॉपी लेके बैठ सकते हैं और साथ साथ सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आपको तीन सौ का पचपन परसेंट निकालना है, ठीक है, तो आपको क्या करना होगा, कुछ नहीं, तीन सौ का पचपन परसेंट कैसे निकालेंगे आप, ठीक है, तीन सौ लिख दीजिए, पचपन परसेंट निकालना है ना, तो पचपन और बटे क्या हो जाएगा हंड्रेड, शून्य से दो शून्य कैंसिल, मल्टीप्लाई कीजिए, तीन पचे पंद्रह, तीन पचे पंद्रह एक, सोलह एक सौ पैंसठ आ गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा। अब देखिए बहत्तर सौ का नब्बे परसेंट निकालना है, बहत्तर सौ इंटू नब्बे बटा सौ, ठीक है। अब हम लोग चलिए टाइप टू देखते हैं। अब हम लोग देखते हैं टाइप टू। टाइप टू क्या है, यदि मान लीजिए ए कोई प्रतिशत दिया हो और पूछा जाए कि बी का कितना प्रतिशत होगा तो क्या अप्लाई करेंगे, ठीक है। ए कोई प्रतिशत दिया हो पूछा जाए तो ए बटे बी इंटू हंड्रेड करेंगे, ठीक है। यदि इसके विपरीत पूछा जाए कि बी ए का कितना प्रतिशत होगा तो बी अपन ए कर देंगे। अभी आपको समझ में नहीं आया होगा, तुरंत आपको समझ में आ जाएगा। देखिए क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, ये टाइप टू है, एक क्वेश्चन है यहाँ पे आपको, चौबीस दो सौ का कितना प्रतिशत है, चौबीस दो सौ का कितना प्रतिशत है। अब देखिए कितना का पूछ रहा है, दो सौ का, चौबीस कितना प्रतिशत है। तो जब भी जिससे कंपेयर करेगा उसको नीचे रखेंगे। तो यहाँ पे क्या पूछ रहा है, चौबीस दो सौ का, यानी कंपेरिजन किससे कर रहा है, दो सौ से। तो आप क्या करेंगे, दो सौ के नीचे रख देंगे और चौबीस को ऊपर रख देंगे और सिंपल परसेंट में चेंज करना है, सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये दो शून्य से दो शून्य कैंसिल और ये आपका आ गया दो से बारह, ठीक है। तो आंसर क्या बन गया आपका, बारह परसेंट, बारह प्रतिशत आंसर बन गया, ठीक है। कुछ क्वेश्चन और करते हैं, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। देखिए अच्छा, इसी क्वेश्चन को यदि पूछ देता, इसको एक्सचेंज कर देता, यहाँ पे पूछ देता आपको दो सौ चौबीस का कितना प्रतिशत होता है, दो सौ चौबीस का। तो देखिए दो सौ चौबीस का यानी किससे कंपेरिजन कर रहा है, चौबीस से। तो हम लोग क्या करते हैं, चौबीस को नीचे रख देते, ठीक है। वो ए बी वाले फार्मूला दिमाग में ध्यान नहीं रखेंगे, बिल्कुल जो मैं बोल रहा हूँ वही ध्यान में रखेंगे, क्योंकि आपको जो है बुक वगैरह लिखा जाता है तो वहाँ पे सारे चीज़ लिख दिए जाते हैं, बाकी पढ़ना कैसे है वो आप पे निर्भर करता है। तो मैं क्वेश्चन को चेंज किया कि 224 का कितना होगा, तो 24 को क्या करेंगे, नीचे लिखेंगे, और 200 को क्या लिखेंगे, ऊपर लिखेंगे, ठीक है, इंटू हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब देखिए यहाँ दो एकम दो, दो जीरो हो जाएगा, ये दो से बारह हो गया, ठीक है। अब देखिए ये क्या हो जाएगा, दो छक बारह और ये हो गया दो पचे दस, फिर ये कैंसिल होगा, दो तीन छः, और ये हो गया आपका दो से पच्चीस, ये क्या हो गया आपको पच्चीस सौ डिवाइड तीन, यानी ये हो गया तीन नौ आठ चौबीस, लगभग ये आठ सौ के करीब आएगा, ठीक है। तो ये आठ सौ percentage के करीब में लगभग आएगा, आठ सौ से थोड़ा सा अधिक आएगा, ठीक है। चलिए एक दो क्वेश्चन और करते हैं, क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे जो काफ़ी लोग गलती कर बैठते हैं, ये मेरा पर्सनल ऑब्जर्वेशन है, ठीक है। जैसे देखिए एक और क्वेश्चन है यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर दो देखिए, नौ सौ सत्ताईस सौ का कितना परसेंट होगा। अच्छा क्या पूछ रहा है, नौ सौ सत्ताईस सौ का, यानी किससे कंपेरिजन किया जा रहा है, सत्ताईस सौ, तो सत्ताईस सौ क्या करेंगे, नीचे रख देंगे, ठीक है, और नौ सौ को क्या करेंगे आप, ऊपर रख देंगे। इसमें मल्टीप्लाई किसे कर देंगे, हंड्रेड से percentage में चेंज करना है, दो शून्य से दो शून्य कैंसिल, ये आपको नौ एकम नौ, ये हो गया नौ त्रि सत्ताईस, ये कितना आ गया सौ बटे तीन, ठीक है, सौ बटे तीन यानी आ गया आपको तैंतीस पूर्णांक एक बटे तीन परसेंट, ठीक है, या तैंतीस पॉइंट तीन तीन परसेंट, क्लियर है, ठीक है। तो ऐसे ही करेंगे। जैसे देखिए एक और क्वेश्चन है, जितने मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहा हूँ सेल्फ से भी आप प्रैक्टिस करेंगे। सत्तर का दो सौ अस्सी कितना परसेंट है, ध्यान दीजिएगा क्या दिया है, सत्तर का दो सौ अस्सी। अच्छा प्रीवियस क्वेश्चन में क्या था, देखिए यहाँ पे कोमा था, नौ सौ सत्ताईस सौ का, यहाँ पे क्या बोला है, सत्तर का दो सौ अस्सी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए स्टेटमेंट चेंज कर दिया, सत्तर का यानी सत्तर का यानी सत्तर को क्या करना है, अब आपको नीचे रखना है, सत्तर का दो सौ अस्सी पूछा है तो दो सौ अस्सी ऊपर हो जाएगा इंटू हंड्रेड, ठीक है। यहाँ पे देखिए वन शून्य से वन शून्य के सात चौका अट्ठाईस होता है, यानी कितना हो जाएगा चार सौ, समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो बाकी स्टेटमेंट आप ध्यान से पढ़ें और यदि ध्यान से लिख दिए तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, इसको समझेंगे अच्छे से। आपसे पूछ रहा था सत्तर का दो सौ अस्सी, अच्छा यहाँ पर लिख दिया रहा था सत्तर कोमा दो सौ अस्सी, ठीक है, यहाँ पर लिख दिया रहता सत्तर कोमा दो सौ अस्सी का कितना परसेंट होगा, तब आपका आंसर अलग हो जाता, ठीक है। देखिए क्या बोल रहा है, सत्तर दो सौ अस्सी का, किसका, दो सौ अस्सी का, का किसके साथ लगा है, दो सौ अस्सी के साथ। तो हम लोग क्या करते हैं, अब दो सौ अस्सी को नीचे लिखते, सत्तर को ऊपर लिखते। हम बार बार बोल रहे हैं कि जिससे कंपेयर किया जाएगा उसको नीचे लिखे, इंटू हंड्रेड हो जाता, ठीक है, ये सात चौका अट्ठाईस हो जाता। अब आपका आंसर कितना आ जाता है, ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे लिखा है सत्तर का, ठीक है, यानी सत्तर को नीचे लिखना है, दो सौ अस्सी यानी दो सौ अस्सी को ऊपर लिखना है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर आ जाएगा। चलिए आगे हम लोग नेक्स्ट टाइप की ओर बढ़ते हैं। ये आपका टाइप थ्री, ठीक है, यहाँ पे दिया है कि यदि ए बी से एक्स परसेंट अधिक है तो बी ए से कितना कम होगा। ठीक है, अब चाहें तो इस फार्मूला को ध्यान रख सकते हैं, बाकी मैं बता रहा हूँ उसको ध्यान में रखेंगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ए बी का एक्स परसेंट अधिक है, ए जो है बी से कितना है, एक्स परसेंट अधिक है, तो बताइए बी ए से कितना कम है। ठीक है, तो इसको लिखेंगे, जितना भी अधिक होगा उसको ऊपर लिख दीजिए और सौ प्लस जो भी अधिक है इंटू हंड्रेड, यही आपका आंसर आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन आपके आपको दिख रहा होगा, यदि मोहन का मासिक वेतन राम से पचास परसेंट अधिक है, यानी यहाँ पे दो व्यक्ति हैं, एक है मोहन और एक है राम। ठीक है, क्या बोल रहा है, मोहन का वेतन राम से पचास परसेंट अधिक है तो राम की आय मोहन से कितने कम होंगी। ठीक है, यही पूछा है। तो देखिए पहला केस क्या बोल रहा है आपको, अब डायरेक्ट जो फॉर्मूला दिया था उसको भी अप्लाई करके आप लिख सकते हैं। ऐसे बेसिक एक और तरीका क्या है जनरल, कि यहाँ पे किससे कंपेरिजन किया जा रहा है, मोहन का मासिक वेतन राम से, कंपेरिजन किससे किया जा रहा है, राम से। तो हम क्या कर लेते हैं, एज्यूम कर लीजिए कि राम का जो है आय कितना है, सौ रुपया है। एज्यूम कर लिए कि राम का सौ है, तो मोहन का कितना हो जाएगा, चूँकि पचास परसेंट अधिक है तो सौ का पचास परसेंट निकलेंगे तब पचास रुपया आएगा, तो सौ प्लस पचास एक सौ पचास आ गया। अब देखिए राम की आय में कितनी कमी हो गई, मोहन का आय तो एक सौ पचास है, राम का कितना है, सौ है, तो एक सौ पचास में से सौ घटा दिए, कितनी कमी आ गई, पचास रुपये की। तो देखिए मोहन की आय जो है एक सौ पचास रुपया है और राम की आय कितनी है, पचास रुपये कम है, तो आपको कमी निकालना है, तो क्या करेंगे, जो कमी होगा ऊपर, अच्छा किससे के रिस्पेक्ट में कमी निकालना था, राम की आय मोहन से, तो मोहन को नीचे रखेंगे, मोहन का आय कितना था, एक सौ पचास था, इंटू हंड्रेड। ठीक है, अब मैं इसका इजी तरीका आपको बताता हूँ, यहाँ से निकल जाता। देखिए बिल्कुल सही आसान तरीका मैं बताता हूँ इसका, मैं इसको दो तीन तरीके से सॉल्व करता हूँ। देखिए भाई फॉर्मूला कैसे, आप यदि फॉर्मूला याद रखेंगे तो कितना परसेंट अधिक बताया है, पचास, तो क्या करते पचास को ऊपर रख देते एक्स के जगह पे, ठीक है, प्लस सौ कितना अधिक है तो पचास अधिक, यहाँ पे पचास रख देते, इंटू कितना हंड्रेड, आपका आंसर आ गया। अब इसी को कुछ लोग ट्रिक के नाम से जानते हैं कि ये ट्रिक हो गया। जब भी पूछे ऐसे क्वेश्चन, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, ऊपर पचास जो भी अधिक दिया हो ऊपर कर लेंगे और सौ में नीचे ऐड करेंगे और डायरेक्ट आंसर आएगा। अब देखिए क्या आंसर आपका बनेगा, पचास डिवाइड कितना हो गया, एक सौ पचास इंटू हंड्रेड, तो ये हो गया पाँच दिया है पंद्रह, तो ये सौ बटे तीन यानी कितना आ गया तैंतीस पूर्णांक एक बटे तीन परसेंट आपका आंसर हो गया। यानी राम की आय मोहन से कितना कम है, तैंतीस पूर्णांक एक बटे तीन परसेंट कम है। क्लियर हो गया, ठीक है। तो जब भी इस फॉर्मेट में क्वेश्चन दिखे कि ये इससे इतना अधिक है तो बताएँ कितना कम है, तो आप ये फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं। अब तीसरा तरीका बताते हैं हम।
और ये तरीका आप समझ गए तो कोई फार्मूला आपको याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कोई फार्मूला याद करने की बिल्कुल नीड नहीं है। देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, यहाँ पे दो व्यक्ति लोग हैं, राम और मोहन। कौन कौन है, एक है आपको राम, ठीक है, और दूसरा यहाँ पे है मोहन, ठीक है। एक हो गया आपका राम और दूसरा हो गया मोहन। ओके, अब देखिए इसको अच्छे से आप समझ जाएं, बाकी आने वाले सारे क्वेश्चन को ऐसे आप अप्लाई करके बना सकते हैं। क्या दिया है, मोहन का वेतन राम से पचास परसेंट अधिक है, ठीक है, यानी राम से पचास परसेंट अधिक। अच्छा, पचास परसेंट का मीनिंग क्या होता है फ्रैक्शन में, तो पचास को आप क्या लिख सकते हैं, देखिए अगर डायरेक्ट आपको याद है तो एक बटा दो लिखें, नहीं याद है तो पचास परसेंट को क्या लिख सकते हैं, पचास बटा सौ, यानी कितना आया वन पॉइंट। देखिए पचास परसेंट का मीनिंग हम पूछ रहे हैं कि क्या होगा, ठीक है, तो पचास परसेंट का फ्रैक्शन में मीनिंग क्या होगा, पचास और प्रतिशत का मतलब सौ होता है, तो सौ से डिवाइड, यानी ये आपका कितना आ गया वन बाई टू, ठीक है। तो पचास परसेंट का मीनिंग क्या हो गया, वन बाई टू हो गया। मैं क्या बताया था कि नीचे वाला क्या होता है, टोटल होता है, और ऊपर वाला आपका क्या होता है, इसका परसेंट होता है। इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो वन बाई टू आपको दिख रहा है, ठीक है, वन बाई टू ये किसके मीनिंग पचास परसेंट के बदले आया है। इसका मतलब टू क्या है, टोटल है, और टू का पचास परसेंट आप निकालेंगे तो कितना होगा, एक होगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बोला था कि मोहन का मासिक वेतन राम से अधिक है, तो राम का यदि हम मान लेते हैं कि राम का दो है, जिम कर लेते हैं कि राम का जो है दो यूनिट है, ठीक है, राम का क्या है, दो यूनिट है, तो इसके नीचे हम दो लिख देते हैं, ठीक है, राम का जो है दो यूनिट हम जिम कर लिए। तो मोहन का क्या बोला है, पचास परसेंट अधिक, और आपको पता है कि दो का पचास परसेंट अधिक कितना है, एक है, क्लियर है। दो का पचास परसेंट अधिक कितना है, तो दो में क्या कर देंगे, एक को ऐड कर दीजिए, ठीक है, तो ये कितना आ गया, तीन, यानी मोहन का कितना आ गया, तीन आ गया। कोई डाउट? चलिए फिर से मैं बताता हूँ इसको, ये आप समझ गए तो आपके लिए तीन चार चैप्टर जो है बिल्कुल ही क्वेश्चन बनाना आसान हो जाएगा। मैं क्या बोला, पचास परसेंट का मीनिंग क्या है, वन बाई टू। इसका मीनिंग आपको मैं बताया था कि ये नीचे क्या होता है, टोटल, और ये होता है अब टेन। अब देखिए दो का पचास परसेंट कितना है, एक है, दो का आप पचास परसेंट निकालेंगे तो कितना आएगा, एक आएगा। अच्छा सिंपल सा मतलब है, दो का मतलब क्या है, हंड्रेड परसेंट है यदि, तो एक का मतलब पचास भी हो जाएगा, तो दो का पचास निकालेंगे तो आप एक आएगा। मैं एज्यूम कर लिया कि राम का जो है वेतन दो यूनिट है, ठीक है, एज्यूम कर लिया। तो मोहन का कितना बता रहा है, पचास परसेंट अधिक, तो दो का पचास परसेंट होता कितना है, एक होता है, यानी दो से कितना अधिक हो जाएगा, एक अधिक हो जाएगा। दो से कितना अधिक हो जाएगा, दो से कितना अधिक हो जाएगा यहाँ पे, एक अधिक हो जाएगा। तो देखिए दो से एक अधिक कितना होता है, तीन होता है, ठीक है। तो ये आपको लिखने आ गया होगा, ठीक है। अब देखिए तो इसका मतलब आप क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है कि आप बताइए कि राम की आय मोहन से कितने कम है, बता दीजिए आप, कोई दिक्कत नहीं है। राम की आय मोहन से कितने कम है, देखिए मोहन का आय तीन है और राम का आय कितना है, दो है। तो कमी अगर निकालेंगे आप तो कमी कितने की हो जाएगी, तीन माइनस दो, कितना आ गया, एक का कमी हो गया, ठीक है। तो आपको percentage में कमी निकालना है, कितने प्रतिशत कम है, तो कमी को रख देंगे ऊपर। किससे कंपेरिजन करना है, मोहन से, तो मोहन का कितना है, तीन है, एक बटे तीन आपका आंसर आ गया होगा। एक बटे तीन का मतलब क्या होता है, तैंतीस पूर्णांक एक बटे तीन परसेंट। यदि नहीं समझ में आ रहा है तो एक बटे तीन को क्या करें, सौ से मल्टीप्लाई कर दें, यही आंसर बन जाएगा। तो आपका आंसर कितना आ गया, तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन। और ये जो है आपके लिए सबसे बेस्ट मेथड है, आप किसी क्वेश्चन में इसको अप्लाई कर सकते हैं। यदि ये तरीका आप सीख लिए तो आपका पूरा percentage चैप्टर ही क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा। साथ साथ आने वाले आगे जो है percentage के अलावा लाभ हानि, SI सी आई सब आपके लिए आसान हो जाएगा। तो आई थिंक आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। चलिए, मेरा टारगेट है कि बिल्कुल जीरो से जिनको कुछ नहीं आता उनको भी समझाना, इसलिए लेक्चर थोड़ा सा स्लो होगा, ठीक है। चलिए, तो ये क्लियर हो गया। देखिए आंसर उतना ही आया है आपको, तैंतीस पूर्णांक तीन बटा। अब नेक्स्ट देखिए, अच्छा इसको टाइप फोर ये बना दिया कि टाइप फोर जो है क्या है, देखिए यदि ए बी से एक्स परसेंट कम है तो बी ए से कितना अधिक होगा। तो यदि ऐसा आता है तो पहला तरीका आपके लिए है कि आप डायरेक्ट इस फॉर्मूले को अगर याद रख सकते हैं तो याद रखिए, एक्स ये कितना हो गया, अगर कमी की बात कर रहा है एक्स परसेंट कम है तो क्या करेंगे, सौ में से माइनस एक्स कर लेंगे। देखिए अधिक की बात कर रहा था तो प्लस कर रहे थे, इंटू हंड्रेड कर दीजिए, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। अब एक क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या दिया है, यदि ममता की आमदनी सविता की आमदनी से तीस परसेंट कम है। देखिए दो व्यक्ति हैं यहाँ पे, एक ममता है और एक सविता है। ममता की आमदनी सविता की आमदनी से कितना है, तीस परसेंट कम है, यानी ममता का कम है। सविता की आमदनी ममता की आमदनी से कितने परसेंट ज़्यादा है, यही पूछा जा रहा है। तो सिंपल से क्या करना है आपको, यदि ऊपर वाला फॉर्मूला आप याद रखना चाहते हैं तो कितना जो है कम है तो कमी जो है ऊपर लिख दीजिए तीस, और सौ में से क्या करना है, कमी को माइनस कर देना है, तो सौ माइनस तीस और इंटू हंड्रेड आपका आंसर आ गया, ठीक है। तो ये कितना हो गया, तीस अपन सत्तर इंटू हंड्रेड। अब किसी किसी को ये तरीका अच्छा लग रहा होगा, लेकिन ज़्यादा दिन तक यदि आपको याद नहीं रहेगा तो आप बेस्ट मेथड आपके हो इसको ध्यान में रखें। सेवन से जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, ठीक है। यहाँ से देखेंगे आप ये तो ये हो गया तीन सौ अपन सात, तो ये करेंगे आप तो सात चौका अट्ठाईस और दो जीरो सात दूनी चौदह और ये छः पूर्णांक सात, यानी बयालीस पूर्णांक छः बटे सात परसेंट आ गया। ये तो पहला तरीका हो गया आपका, ठीक है। अब देखिए दूसरा तरीका हम लोग देखते हैं।
दूसरा तरीका ये भी हो सकता था कि आप एक एक नियम यूज करके बताएं, ठीक है। जैसे हम लोग एज्यूम कर लेते हैं कि माना कि, ठीक है, यहाँ पे किसकी कमी की बात की गई है कि ममता की आमदनी सविता से कम है, ठीक है। तो हम लोग क्या मान लेते हैं, सविता का कितना मान लेते हैं, सौ रुपया, ठीक है। अब ममता की आमदनी कितनी हो जाती, तीस परसेंट कम है, तो सौ का तीस परसेंट अब कम करते तो सत्तर आ जाता, ठीक है। इसके बाद क्या करते, पूछा था आपसे तो सविता की आमदनी ममता से कितनी अधिक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सविता की ममता से कितनी अधिक है, तीस अधिक है जी, ठीक है। और आपको किससे कंपेयर करके बताना है, ममता की आमदनी से कितने परसेंट ज़्यादा है। ममता की है कितनी, सत्तर है, तो सत्तर नीचे रखें इंटू हंड्रेड, निकल गया आंसर सेम वही। अब नेक्स्ट तीसरा तरीका जो मैं अभी आपको बताया, और बाकी जो है आपको जो भी बेहतर लगता हो आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए क्या दिया है, दो व्यक्ति हैं यहाँ पे, एक ममता है और एक सविता है, ठीक है। देखिए क्या दिया है, ममता की आमदनी सविता की आमदनी से तीस परसेंट कम है, ठीक है। अच्छा, तीस परसेंट का मीनिंग क्या होता है, तीस परसेंट का मीनिंग हो गया तीस बटे सौ, आपको याद नहीं है तो इसका मतलब हो गया तीन बटे दस, कोई दिक्कत नहीं है। तीस परसेंट का मीनिंग क्या हो गया, तीन बटे दस। आपसे क्वेश्चन में पूछ रहा है कि ममता की आमदनी सविता की आमदनी से कम है, तो यदि हम लोग सविता की आमदनी एज्यूम कर ले दस यूनिट, सविता का एज्यूम कर ले यदि दस यूनिट, तो बता रहा है कि ममता की आमदनी कम है। आपको पता है दस का तीस परसेंट कम कितना है, तीन है, तो दस में से तीन माइनस कर ले, ये कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। देखिए तीस परसेंट का मीनिंग तीन बटे दस, दस क्या होता है, हमने क्या एज्यूम कर लिया कि ये किसका है, सविता का है। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन में दिया था कि ममता की आमदनी सविता से कम है, तो हमने एज्यूम कर लिया कि चलिए सविता का दस है, सविता का दस है तो दस का तीस परसेंट कितना आता है, तीन आता है। और आपको क्या बोल रहा है कि तीस परसेंट कम है, तो तीस परसेंट कम यानी दस माइनस तीन सात कम है। क्लियर है? तो आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा था कि आप बताइए कि सविता की आमदनी ममता की आमदनी से कितना अधिक है। अब देखिए सविता की आमदनी है और ये ममता की आमदनी है, ये यूनिट में है, ठीक है। कितना अधिक आपको दिख रहा है, प्लस तीन, ठीक है, ये सात से अधिक कितना दिख रहा है, प्लस तीन दिख रहा है, दस माइनस सात करेंगे तीन ही आएगा। तो आपसे percentage में पूछा जा रहा है, तब किससे कंपेयर करके पूछा जा रहा है, जिससे कंपेरिजन किया जाएगा उसको नीचे, किससे कंपेरिजन किया जा रहा है, सविता की आमदनी ममता की आमदनी से, ठीक है। तो ममता को क्या करेंगे, नीचे रखेंगे, ठीक है। तो ममता की आमदनी कितनी है, सात, कितनी कमी है, तीन की, इंटू हंड्रेड परसेंट, आंसर हो गया आपका, ठीक है। यही आंसर बना था आपका, कितना आ जाएगा, बयालीस पूर्णांक छः बटे सात परसेंट, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखेंगे। चलिए बाकी आगे हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट टाइप देखते हैं। ये टाइप सिक्स हो गया आपका। यदि किसी वस्तु की कीमत में एक परसेंट की कमी हो जाती है तो खपत में कितना कमी की जाए मान लीजिए वस्तु की कीमत में क्या है, कमी हो रही है, तो खपत कितना बढ़ाया जाए कि खर्च सेम रहे, उसके लिए डायरेक्ट फार्मूला ये है, एक्स लिखेंगे, जो भी कमी की जा रही है माइनस कर देंगे और इंटू हंड्रेड, यानी ऊपर वाला फार्मूला ही सेम है। अगर कमी की जाएगी तो ये अप्लाई कर देंगे, अगर बढ़ाई जाएगी तो पहला वाला फार्मूला अप्लाई कर देंगे, तो सेम है, लेकिन क्वेश्चन का फॉर्मेट जो है स्ट्रक्चर बदलता है। तो मान लीजिए जैसे बाज़ार में क्या होता है, कभी वस्तु की कमियों में क्या होता है, कीमत में कमी, जैसे चीनी है, मान लीजिए चीनी चालीस रुपये के जी बिक रही है, ठीक है, आप किसी बच्चे को भेजें अपने घर से, जाओ जो है एक के जी चीनी लेके आओ, ठीक है, वो दुकान पे पहुंचा, तब तक पता चला चीनी क्या हो गई है, तीस रुपये के जी हो गई है, ठीक है। वो बोला कि मेरे को चालीस रुपये दे दिया, चीनी दीजिए एक के जी। दुकानदार क्या बोलेगा, इसका कीमत कम हो गया, तो क्या बोलेगा, अब बच्चे को पता नहीं है, ठीक है, तो क्या बोलेगा, मुझे चालीस रुपये का दे दीजिए। तो दुकानदार क्या करेगा, चीनी एक के जी ना दे के एक के जी दो तीन सौ ग्राम जितना आएगा उतना आपको दे देगा। तो प्रैक्टिकली ऐसा होता है, ठीक है। तो एक क्वेश्चन पूछा भी जाता है, ठीक है। तो आप फार्मूला जो है ये ध्यान रखेंगे, जो पहले फार्मूला में बताया था सेम है, ठीक है। अब देखिए एक क्वेश्चन करते हैं, देखिए क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है, यदि किसी परिवार द्वारा प्रति माह खरीदी जाने वाली दाल की कीमत में 25% की कमी आ जाती है, कितना आ जाती है, कमी आ जाती है, 25% की कमी आ जाती है, तो परिवार द्वारा दाल की खपत कितने परसेंट तक बढ़ाई जा सकती है जिससे खर्च यथावत रहे। अब देखिए दाल की कीमत में क्या हो गई है, गिरावट आ गई है, कमी आ गई है, लेकिन परिवार को खर्च उतना ही करना है, तब दाल क्या होगा, अधिक मिलेगा, ठीक है। तो इसको सिंपल तो एक तरीका है, बेसिक मेथड से बना सकते हैं कि हम इज्यूम कर लेते हैं कि मान लीजिए कि कीमत जो है कम होने के पूर्व जो है एक सौ रुपये में बिकता था, रुपया एक में सौ के जी दाल खरीदा जाता था, तो सौ के जी दाल का कीमत हो जाता आपको, ठीक है। तो ये बेसिक मेथड था, बाकी जो है बेसिक मेथड से आप सॉल्व कर सकते थे। आइए हम लोग, चूँकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में टाइम नहीं होता है, तो इसको हम लोग क्या देखते हैं, ट्रिक से। लोगों का रहता है कि हमें ट्रिक से सॉल्व करना है, ठीक है। तो ट्रिक के लिए क्या करना है, डायरेक्ट ट्रिक इस्तेमाल कर दीजिए। कितनी कमी हुई है, पच्चीस परसेंट की, तो सिंपल क्या करेंगे, पच्चीस को ऊपर रख दीजिए और फिर क्या कर दीजिए, सौ माइनस पच्चीस। अब देखिए जो मैं लिख रहा हूँ कि सौ माइनस पच्चीस, ये आप डायरेक्ट ना लिख के क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट इसको क्या कर सकते हैं आप माइंड में कैलकुलेट करके डायरेक्ट लिख सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ समझाने के लिए लिख रहा हूँ, इसलिए ये हो गया सौ माइनस पच्चीस और इंटू कितना हो गया हंड्रेड, आपका आंसर आ गया। जितने की कमी आई ऊपर सौ माइनस पच्चीस इंटू हंड्रेड, तो ये कितना हो गया पच्चीस डिवाइड कितना हो गया सौ माइनस पच्चीस कितना हो गया पचहत्तर और इंटू कितना हो गया हंड्रेड, ये पच्चीस थी पचहत्तर हो गया सीधे। और ये तीन सौ बटा तीन दिख रहा है, देखिए सौ बटा तीन का मीनिंग क्या हो गया तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन। देखिए कितना बार रिपीट हुआ। यदि सौ बटा तीन का मीनिंग आपको सीधे पता है तो आप डायरेक्ट percentage लिख सकते हैं, इसीलिए फ्रैक्शन वाला चार्ट यदि आपको याद रहे तो सही है। तो एक तरीका तो ये हो गया। दूसरा तरीका, फ्रैक्शन मेथड से, ठीक है। देखिए कितना का कमी बता रहा है, पच्चीस परसेंट का। पच्चीस परसेंट का मीनिंग क्या होता है, वन बाई फोर। अच्छा, किसी को दिक्कत हो रहा है तो आप निकाल सकते हैं, पच्चीस परसेंट का मतलब पच्चीस बटा सौ, तो ये पच्चीस सौ का सौ यानी वो एक बटा चार। इसका मतलब ये हुआ कि ये चार क्या है, चार का पच्चीस परसेंट क्या है, एक है। अब देखिए चीनी की बात हो रही है, प्राइस की बात हो रही है, और एक कितनी की बात हो रही है, खपत की, ठीक है। तो एक है यहाँ पे कीमत और एक है आपका खपत, ठीक है। तो देखिए एक आपका क्या है, ये तो आप सारे लोग लिख ही लेंगे। एक तरफ क्या है आपको खपत है, पहले लिख लेते हैं हम लोग कीमत को, कीमत जो भी हो वृद्धि या कमी, ठीक है, जो भी होगा लिख लेंगे। दूसरा हो गया खपत। अब देखिए पहला केस में क्या है, चीनी का जो है कीमत पच्चीस परसेंट डाउन हो रहा है। तो पहले यदि मान लीजिए, पहले यदि चार था, पहले कितना था, पहले इसका कीमत यदि चार था, चार यूनिट था, ठीक है, तो अब पच्चीस परसेंट कमी हो जा रही है, इसका मतलब एक कम हो जा रहा है, तो चार का एक कम होगा तो कितना हो जाएगा, तीन। तो ये कितना हो गया, ये नया हो गया, ठीक है, और ये क्या हो गया आपका पुराना हो गया, ठीक है। तो पुराना चीनी का कीमत कितना था, चार यूनिट था, अब जो है पच्चीस परसेंट कम हो गया, इसलिए क्या हो जाएगा, एक यूनिट कम हो जाएगा, तो चार माइनस एक तीन। तो अब खपत में आपको क्या करना होगा, पहले यदि आप तीन करते होंगे तो आपको चार कर देना होगा, ठीक है। तो सिंपल सा ये बात है कि जो भी आपको ऊपर आता है ये उसको अपोजिट कर देंगे नीचे। तो खपत पहले यदि आप तीन यूनिट करते होंगे तो आपको बढ़ाना होगा खपत, तभी जो है समान रहेगा। अब पूछा है कि खपत में जो है कितना का जो है, क्या पूछ रहा है क्वेश्चन में कि खपत में कितना बढ़ाना जाना चाहिए। तो अब देखिए खपत पहले ये लोग कितने का करते थे, तीन का, अब कितना करते हैं, चार का, तो कितना बढ़ रहा है, एक। अच्छा बढ़ाना है तो कंपेरिजन इसी से होगा, ठीक है। पहले ये लोग तीन यूनिट क्या खर्च करते थे, तो एक बटा तीन इंटू हंड्रेड। अब एक बटा तीन का मतलब आपको पता ही है कि तैंतीस पूर्णांक तीन तीन या तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट, ठीक है। तो आप इस मेथड से भी सॉल्व कर सकते हैं। चलिए तो ये हो गया आपका। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। बेसिक बेसिक जितना भी पॉइंट कवर करना था हमने कवर कर लिया। अब हम लोग क्या करते हैं, कुछ और टाइप ऑफ क्वेश्चन देख लेते हैं, फिर हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट देखिए, यदि किसी वस्तु की कीमत एक परसेंट की वृद्धि हो, सॉरी एक परसेंट की वृद्धि हो, तो खपत में कितना। अब जब वृद्धि आएगा तो आपको फॉर्मूला क्या अप्लाई कर देना है, एक्स अपन जितना भी वृद्धि किया गया सौ प्लस एक्स कर लीजिए इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो आपका एक लाइन में आंसर बनेगा विद इन सेकेंड। और यही क्या होता है, ट्रिक इसी को बोलते हैं, ठीक है। तो जब भी वृद्धि बोलता है तो क्या करेंगे, वृद्धि ऊपर लिखेंगे, सौ प्लस एक्स करेंगे इंटू हंड्रेड। नहीं तो दूसरा तीसरा तरीका मैं आपको एक्सप्लेन कर ही दिया हूँ, तो आप इसको सॉल्व कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है।
चलिए इसके ऊपर देखिए बेस्ट एक क्वेश्चन है, देख लीजिए, एक लाइन में बिल्कुल सॉल्व कर सकते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या दिया है, राज्य सरकार द्वारा बिजली बिल की कीमत में 25% की वृद्धि की जाती है, तो परिवार जो है बिजली उपभोक्ता की दर में कितनी कमी की जाए ताकि परिवार का खर्च जो है यथावत रहे। अब देखो वृद्धि होती है तो वृद्धि क्या कर देंगे, ऊपर लिख देंगे, 100 में वृद्धि को ऐड कर देंगे तो 100 में 25 ऐड कीजिएगा 125 और इंटू हंड्रेड आपका आंसर आ गया। ये पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस हो गया, ये पाँच से हो गया बीस, यानी आपका आंसर कितना आ गया, बीस परसेंट आ गया। ठीक है, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट देखते हैं टाइप एट। ये हो गया आपका टाइप एट। ये क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, देखिए फॉर्मेट क्या है, यदि किसी राशि के मान में पहले एक परसेंट एक्स परसेंट बढ़ाया जाए, बाद में वाई परसेंट कम किया जाए, तो राशि में कुल कमी या बढ़ोतरी कितना होगा। ठीक है, तो यदि उसका धनात्मक आता है मान तो वृद्धि होगी, ऋणात्मक आता है तो कमी होगी। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन आया जाएगा, अभी देखेंगे हम लोग क्वेश्चन कि कोई राशि है मान लीजिए, उसमें पहले जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति है, ठीक है, कोई व्यक्ति है, क्या किया जाता है, उसका सैलरी पहले गवर्नमेंट द्वारा मान लीजिए दस परसेंट बढ़ा दिया जाता है, दस परसेंट बढ़ा दिया जाता है। फिर बोला जाता है कि इसका टैक्स जो है ना, टैक्स भी बढ़ा दिया गया, कितना, बारह परसेंट। तब बताइए पहले बढ़ाया गया क्या इसका सैलरी, फिर टैक्स बढ़ा दिया गया, यानी उसमें क्या होगा, कटौती ज़्यादा होगा। तो ऐसे क्वेश्चनों में हम लोग ऐसे अप्लाई करते हैं। ठीक है, तो देखिए चाहे ऐसा भी सिचुएशन बन सकता है, कोई गांव है मान लीजिए, उसका जनसंख्या वृद्धि दर जो है एक साल में बीस परसेंट होता है, यानी हर एक साल जो है बीस परसेंट लोग बढ़ जाते हैं, लेकिन कोई महामारी फैली उसके कारण जो है कंटिन्यूअस तीन चार साल तक जनसंख्या जो है मान लीजिए चालीस परसेंट ह्रास हो गया, तब बताइए ओवरऑल जनसंख्या क्या होगा। ऐसे ऐसे क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि मान लीजिए कोई भी राशि दी है, उसका पहले मान बढ़ाया जाए फिर घटाया जाए, तो इसके लिए डायरेक्ट ट्रिक आप क्या इस्तेमाल करेंगे, जो भी बढ़ाया जाए या घटाया जाए, जो भी बढ़ाया जाए एक्स कर लीजिए, माइनस वाई जो कमी किया गया है माइनस एक्स वाई अपन हंड्रेड, और यही क्या हो जाएगा आपका percentage आंसर हो जाएगा। तो डायरेक्ट इस फार्मूला पे आप अप्लाई करेंगे आपका आंसर आ जाएगा। बाकी दूसरा ट्रिक मैं आपको बताया हूँ, उससे भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अब एक क्वेश्चन इस पर देख लेते हैं, फिर हम लोग आगे निकलते हैं। देखिए क्वेश्चन है कि रमेश के वेतन में उसके नियोक्ता द्वारा बीस परसेंट की वृद्धि की गई, जो भी उसको चयनित किया था, जिस भी कंपनी में काम करता था, तो वहाँ पे क्या किया, सबसे पहले सबसे पहले उसके वेतन में क्या किया गया, वृद्धि किया गया, कितने का, बीस परसेंट का। नेक्स्ट स्टेप देखिए, बाद में रमेश का वेतन पंद्रह परसेंट कमी की जाती है। देखिए पहले बढ़ाया जा रहा है, फिर क्या की जा रही है, कमी की जा रही है। तो पूछ रहा है कि रमेश के वेतन में क्या फर्क पड़ेगा, तो आपको कुछ नहीं करना है। अभी वो जो फॉर्मूला हम लोग किए थे, क्या किए थे, वृद्धि कितने की जा रही थी, तो पहले वृद्धि माइनस कमी y minus x into y divide by hundred, और ये इतना आपको आंसर आ गया डायरेक्ट। तो देखिए वृद्धि कितने की गई है, बीस की, तो बीस रखिए, माइनस कमी कितने की गई है, पंद्रह, पंद्रह माइनस बीस इंटू पंद्रह, डिवाइड बाई हंड्रेड। अब देखिए ये बीस पच्चीस सौ हो गया, ये पाँच से पाँच तीन पंद्रह हो गया, तो आपका क्या हो गया बीस माइनस पंद्रह माइनस तीन, ठीक है। तो यहाँ से कितना हो गया बीस माइनस पंद्रह माइनस तीन कितना हो गया माइनस अठारह। तो देखिए कितना आ गया आपका बीस माइनस अठारह दो परसेंट, यानी दो परसेंट क्या आया पॉजिटिव में आया, तो इसका मतलब उसका सैलरी ओवरऑल दो परसेंट बढ़ गया। क्लियर है? कैलकुलेशन में यदि किसी को इशू आ रहा होगा, जैसे मैं कैलकुलेट जो है इतने फास्ट कैसे कर दे रहा हूँ, तो कैलकुलेशन से रिलेटेड इशू आएगा तो मैं बोलिएगा, मैं एक सेपरेट वीडियो इसके लिए बनाऊंगा, ठीक है, ये कैलकुलेशन कैसे करें, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया होगा। देखिए मैं कुछ नहीं किया यहाँ पे, मैं डायरेक्ट फार्मूला अप्लाई किया x minus y x minus x into y upon hundred. अब देखिए यदि निगेटिव आ जाता, अगर निगेटिव आता तो हम क्या कहते हैं कमी हुआ है। पहले जो है बीस परसेंट इंक्रीज हुआ, बीस आंसर रख दिए, फिर पंद्रह का कमी हो गया, देखिए जो भी इंक्रीमेंट हुआ पहले रख दिए, जो कब कमी हुआ उसको रख दिए और माइनस दोनों को मल्टीप्लाई कर दिए, डिवाइड बाई हंड्रेड। अब कैलकुलेट करना है, यहाँ पे क्या था देखिए बीस इंटू पंद्रह था, ठीक है, अब वन कितना था हंड्रेड था। अब देखिए एक शून्य से आप एक शून्य कैंसिल कर देते, दो का यदि आप टेबल पढ़ेंगे तो दो पचे कितना होता है दस होता है, पाँच आ गया, और पाँच का टेबल यदि तीन बार पढ़ेंगे तो कितना आ जाएगा पंद्रह, तो तीन आ गया यहाँ से, ठीक है, देखिए तीन आ गया। अब हम लोग लिख दिए बीस माइनस पंद्रह और ये हो गया माइनस तीन। अब यहाँ देखिए बीस पॉजिटिव है, यहाँ माइनस पंद्रह है और माइनस तीन है, यानी माइनस माइनस वाले को एक साथ ऐड कर देंगे तो माइनस पंद्रह और माइनस तीन कितना हो जाएगा माइनस अठारह, ठीक है। तो माइनस पंद्रह माइनस तीन माइनस अठारह हो गया, बीस माइनस अठारह कितना हो गया दो, यानी दो परसेंट की वृद्धि हुई। एक तो ये तरीका हो गया, दूसरा तरीका जो मैं आपको बताया था फ्रिक्शन मेथड, वहाँ से भी आप इसको बना सकते हैं, तो उससे भी आपको ट्राई करेंगे इस क्वेश्चन को। चलिए अब हम लोग आगे देखते हैं, नेक्स्ट कंसेप्ट की ओर बढ़ते हैं। एक और क्वेश्चन दिया है, आप इसको ट्राई कर सकते हैं, आप इसको ट्राई करेंगे। देखिए आप लोग क्वेश्चन को देखिए, पढ़ लीजिए। कोई परिवार है, कुछ मेहमानों के आने से उस परिवार की मासिक वेतन जो है पच्चीस परसेंट मासिक खर्च बढ़ जाती है। मान लीजिए पहले परिवार में पाँच लोग रहते थे, दो लोग और आ गए, सात लोग आ गए, अब खर्च बढ़ जाती है। किंतु कुछ समय बाद परिवार में कुछ सदस्य बाहर चले जाते हैं तो खर्च में बीस परसेंट की कमी हो जाती है। तो बताएं कि परिवार में खर्च में क्या अंतर रहेगा। सिंपल यही फार्मूला इस्तेमाल कीजिएगा और डाटा रखिएगा, put the value get the result, आपको रिजल्ट मिल जाएगा। सेम क्वेश्चन वही है, इसको भी प्रैक्टिस कीजिएगा आप। कोई जो है पुस्तक प्रकाशन द्वारा अपनी पुस्तकों की कीमत में तीस परसेंट की क्या की जा रही है, वृद्धि की जा रही है। बाद में उस प्रकाशक की पुस्तकों के बाजार में बिक्री जो है तीस परसेंट घट जाती है। तो बताएं प्रकाशक की आय पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो देखिए पहले वृद्धि की जा रही है, फिर इसके आय जो है तीस परसेंट कम हो जा रहा है। तो सेम फार्मूला अप्लाई करेंगे, x minus y minus x y upon hundred, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए यहाँ पे माइनस नौ परसेंट आंसर आया है, ध्यान देंगे माइनस नौ आया है, इसका मतलब क्या होगा, आय में जो है नौ परसेंट की कमी आ जाएगी। यदि प्लस नौ आता तो आय में नौ परसेंट की वृद्धि हो जाती। अब नेक्स्ट देखते हैं टाइप नाइन।
टाइप नाइन हम लोग देखते हैं क्या पूछा जाता है। जनसंख्या पे आधारित जो है कुछ क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं डायरेक्ट एग्जाम में। जैसे देखिए दिया है यदि किसी शहर की जनसंख्या मान लीजिए अभी पी है, ठीक है, शहर की जनसंख्या आर परसेंट वार्षिक दर से बढ़ रही है, तो इन वर्ष बाद क्या होगी जनसंख्या, ठीक है। जैसे मान लीजिए कोई गांव है, यहाँ पे एग्जांपल देख लीजिए, तो इसका फॉर्मूला याद रखिए क्या है, P into one plus R by hundred का पावर एन, ठीक है। एक तो तरीका ये हो गया, डायरेक्ट आप याद रखेंगे। देखिए पी क्या है यहाँ पे, शहर का जनसंख्या है, इनिशियल में जो भी शहर का जनसंख्या है वो पी है, बढ़ने का दर क्या है, आर है, तो आर बटा हंड्रेड, यानी सिंपल मेरा कहने का यहाँ पे मीनिंग ये है, जो भी आपका जनसंख्या दिया होगा उसको लिख दीजिएगा सबसे पहले, इंटू वन प्लस जो भी जनसंख्या आपको वृद्धि दर हो, यानी जैसे आर परसेंट है तो आर लिख दिए, आर बाई हंड्रेड, और कितने टाइम के लिए बढ़ रहा है, मान लीजिए दो साल के लिए बढ़ रहा है तो दो रखेंगे, पाँच के लिए तो पाँच, तो हम यहाँ पे एन लिख देते हैं, एन वर्ष के लिए बढ़ रहा है, तो बस यही फॉर्मूला अप्लाई करना है। आप क्वेश्चन देखें समझ में आ जाएगा आपको। देखें क्वेश्चन क्या है, देखें यहाँ पे दिया है कि किसी गांव की वर्तमान जनसंख्या कितनी है, पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस है, ठीक है। यह चार परसेंट प्रति वर्ष की दर से बढ़ रही है, तो बताइए तीन साल बाद जो है गांव की जनसंख्या क्या हो जाएगी। तो एक तो तरीका ये हो गया, इसे बना लेंगे आप, ठीक है। देखिए गांव की जनसंख्या क्या हो रही है, पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस पहले है, ठीक है। फॉर्मूला आपको क्या है, P into one plus R by hundred और इसका पावर कितना है, एन है। देखिए गांव का जनसंख्या कितना है आपको, पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस, तो लिख दे पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस, ओके। वन लिख दे, कितने परसेंट दर से बढ़ रही है, चार परसेंट, तो यहाँ पे चार लिख देंगे, आर के जगह पे हंड्रेड है फार्मूला में, हंड्रेड लिख देंगे। कितने टाइम के लिए बढ़ रही है, तीन वर्ष के लिए, यहाँ पावर में तीन लिख देंगे। बस इसको सॉल्व कीजिए, रिजल्ट आ गया आपका। देखिए तो ये हो गया पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस इंटू, ये देखिए one plus four by hundred. अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, चूँकि जीरो टू हीरो सीरीज है इसलिए मैं यहाँ पे बता देता हूँ, ऐसे आप सभी को पता ही होगा कि नीचे कुछ नहीं है तो नीचे हम क्या करते हैं, वन एज्यूम कर लेते हैं। दोनों का यदि LCM लीजिएगा तो हंड्रेड आ जाएगा, एक में हंड्रेड से मल्टीप्लाई कीजिएगा हंड्रेड, ऊपर क्या आ जाएगा हंड्रेड, और ये प्लस फोर, यानी कितना आ जाएगा आपका एक सौ चार बटा हंड्रेड, ठीक है। सिंपल सा क्या करना है, जब भी ऐसा कोई कैलकुलेशन आए आपको नीचे हंड्रेड दिख रहा है, वन में ऐड करना है तो डायरेक्ट सौ में चार ऐड कर दे आप, ठीक है। तो ये कितना होगा एक सौ चार, एक सौ चार अपन हंड्रेड। अब देख रहे हैं इसका पावर कितना है, तीन है, तो इसको तीन बार लिखेंगे, तो ये हो गया एक सौ चार बटे हंड्रेड, ये हो गया एक सौ चार बटे हंड्रेड। अब यहाँ से आपका बस कैलकुलेशन पार्ट रह गया, आप कैलकुलेट करें और आंसर निकालें। अब देखिए ये कितना हो गया आपको, यदि इसको आप देखते हैं दो पच्चीस दस, और ये हो गया दो दूनी चार, और ये हो गया आपको पचास, और इसको अगर कट किए तो पच्चीस आ गया, और ये आ गया छब्बीस, यानी ये कितना आ गया आपको देखिए पंद्रह थे पच्चीस, और इसको सिंप्लीफाई यदि करेंगे तो ये हो गया छब्बीस बाई पच्चीस।
और ये कितना हो गया आपका, देखिए छब्बीस बाई पच्चीस, और ये हो गया छब्बीस बाई पच्चीस। सिंपली है, सेम सेम है तो छब्बीस बाई पच्चीस ही सारा आएगा। अब आप कैंसिल कर ले, ठीक है, इसको इससे देखिए यहाँ से पाँच पचा पच्चीस हो गया, और ये पाँच से कैंसिल करेंगे तो ये हो गया पाँच तीन पंद्रह, पाँच एकम पाँच, और एक दो हो गया यानी पाँच दूने दस और पचा पच्चीस। फिर पाँच से कैंसिल होगा, बिल्कुल होगा, लास्ट में पाँच होता है तो पाँच से कैंसिल हो जाता है। तो आप नंबर सिस्टम का क्लास जाके देखें, वहाँ पे इसका ट्रिक बताया गया है। तो देखिए पाँच से हो गया ये आपका पाँच छः तीस, एक दो पाँच दूना दस और पचा पच्चीस, छः सौ पच्चीस आ गया। अब देखिए पच्चीस है यहाँ पे, पच्चीस से हो गया पच्चीस दूनी पचास, और आपको कितना हो गया ये बारह आ गया, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस। अब ये पच्चीस आ गया और पच्चीस कैंसिल हो गया, यानी आपको क्या बचा छब्बीस इंटू छब्बीस इंटू छब्बीस। ये तीनों का मल्टीप्लाई कर दें आप, आपका आंसर आ जाएगा। आपका आंसर क्या हो गया छब्बीस इंटू छब्बीस इंटू छब्बीस, ठीक है। एक तरीका तो ये हो गया। दूसरा तरीका इस क्वेश्चन का क्या होता, चलिए मैं बता देता हूँ, ठीक है। बाकी आप फार्मूला पे रखेंगे और आपको कैलकुलेशन यदि आता होगा तो आप सॉल्व कर लेंगे। दूसरा तरीका देखिए क्या है, कितनी गांव की जनसंख्या बढ़ रही है जी, चार परसेंट। चार परसेंट का मीनिंग क्या होता है, हमने बताया था कितना होता है, देखिए चार बटा सौ, ठीक है। इसका मतलब एक बटे पच्चीस, यही होता है इसका मीनिंग। इसका मतलब ये है कि इसका गांव का जनसंख्या मान लीजिए पच्चीस है तो अगले साल कितना हो जाएगा छब्बीस, यानी पच्चीस से क्या हो जा रहा है छब्बीस हो जा रहा है, पच्चीस से क्या हो जा रहा है छब्बीस हो जा रहा है, यही हो रहा है ना चेंजेज, पच्चीस से छब्बीस, पच्चीस से छब्बीस, पच्चीस से छब्बीस, ठीक है। तो हम क्या लिख दिए, ये इसका शॉर्ट तरीका है। अब देखिए उस फार्मूला पे जो है आपको शॉर्ट तरीका पे भी कैलकुलेशन इतना करना पड़ा, लेकिन यहाँ पे देखिए आपको नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि हमने क्या लिखा चार परसेंट का मीनिंग एक बटा पच्चीस, यानी गांव का इनिशियल जनसंख्या यदि पच्चीस था तो अगले साल जो है फाइनल क्या हो जाएगा छब्बीस, लेकिन अगले साल भी फिर बढ़ेगा पच्चीस से छब्बीस, अगले साल भी पच्चीस से छब्बीस। अब देखिए आपको ये पच्चीस इंटू पच्चीस इंटू पच्चीस ये क्या हो गया, इनिशियल हो गया, ठीक है, और ये फाइनल हो गया, ठीक है। तो ये फाइनल आपको पता है, ये इनिशियल भी आपको पता है। अब देखिए ये पच्चीस इंटू पच्चीस इंटू पच्चीस करेंगे ना तो आपका आंसर आ जाएगा यही पंद्रह छः दो पाँच। ये बाई द केस आ जा रहा था, यदि नहीं आता तो हम इक्वल करके बनाते, तो बस आपका आंसर क्या हो जाता है छब्बीस इंटू छब्बीस इंटू छब्बीस, क्या हो जाता है छब्बीस इंटू छब्बीस इंटू छब्बीस, यही आपका आंसर आ जाता है, ठीक है। तो देखिए ये, ये क्या हो गया, इसका शॉर्ट ट्रिक हो गया। मैं क्या बोला था, फ्रिक्शन मेथड जो है इस चैप्टर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो इसको ध्यान में रखेंगे। चलिए आगे देखते हैं हम लोग।
एक आध कंसेप्ट और बचे हुए हैं, फिर हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। तो देखिए वही आंसर आया आपका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब नेक्स्ट एक और है इसमें कि मान लीजिए यदि किसी शहर की जनसंख्या पी है और शहर की जनसंख्या आर दर से बढ़ रही है, तो इन वर्ष पहले आपसे यदि पहले पूछ दे, ठीक है, तब आप क्या करेंगे, वही फार्मूला सेम अप्लाई करेंगे। क्या था फार्मूला पहले, P into one plus R by hundred का पावर कितना था, एन था। अब आपको क्या करना है, यदि पहले पूछ दे तो पी को ऊपर रख दीजिएगा और ये जो टर्म आपको दिख रहा है इसको डिवाइड कर दीजिएगा, one plus R by hundred का पावर क्या कर दीजिएगा, एन कर दीजिएगा, ठीक है, एन कर दीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है? तो आपको कुछ नहीं करना है, बस डिवाइड कर देना है यहाँ पे, यदि पहले पूछ रहा है, ठीक है। जैसे एक क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं हम लोग, इसको आप लोग सॉल्व कीजिएगा, ठीक है। मैं तरीका दो बता दिया हूँ आपको। देखिए लिख रहा है कि एक शहर की जनसंख्या, वर्तमान जनसंख्या कितनी है, एक लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ है, ठीक है। बता रहा है कि यदि शहर की जनसंख्या पाँच परसेंट वार्षिक दर से बढ़ रही है, पाँच परसेंट वार्षिक दर से बढ़ रही है, तो दो वर्ष पहले शहर की जनसंख्या क्या थी बताइए। अब देखिए ये क्या पूछा है, पहले क्या थी, तो आपको कुछ नहीं करना है, पी आपको पता है, आर पता है, तो आपको फॉर्मूला बस यही अप्लाई करना है, P divide one by R plus hundred का पावर एन, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ पर करेंगे तो देखिए कैलकुलेशन यहाँ पे आप करेंगे, सत्रह हज़ार जो एक लाख छिहत्तर हज़ार चार सौ, अब यहाँ पे आर दिया था तो ये कितना आ गया, सोलह हज़ार आपको आ गया। बाकी मैं दूसरा तरीका भी आपको बताया था, उससे भी आप इसको सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट देखिए एक और जो है टाइप आता है इसमें क्वेश्चन का, यदि किसी स्थान की जनसंख्या पी थी मान लीजिए, और इसमें प्रथम वर्ष, द्वितीय वर्ष और तृतीय वर्ष जो है अब समान चेंजेज नहीं होती है, पहले साल आर वन परसेंट बढ़ती है, दूसरे साल are to और तीसरे साल आर टी, तब वृद्धि क्या होगी, तो उसके लिए फॉर्मूला है P into one plus R one by hundred, one plus R two by hundred, one by one plus R three by hundred. यानी मेरा कहने का यहाँ तात्पर्य ये है, देखेंगे क्वेश्चन एक देख ले, कह रहा है कि यहाँ पे तीन वर्ष पहले पटना शहर की जनसंख्या इतनी थी, ठीक है, यदि जनसंख्या में तीनों वर्ष में तीन परसेंट, अढ़ाई परसेंट और पाँच परसेंट की वृद्धि हुई है तो पटना शहर की वर्तमान जनसंख्या क्या होगी। <clears throat> देखेंगे यहाँ पे क्या है, तो यहाँ क्या दिया है, तीन वर्ष पहले पटना की जनसंख्या कितनी दी है, ये दी है आपको, और कह रहा है कि वृद्धि दर देखिए अलग अलग है, अब अलग अलग है तो इसके लिए क्या करेंगे, आप पहले पी का वैल्यू रख देंगे और आर के जगह पे one by R by hundred, one by R two by hundred, one by R three by hundred calculate करेंगे, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। बाकी सेकंड मेथड से भी ट्राई करेंगे। अगला देखें, एक आपको टाइप है मशीन का अवमूल्यन पे आधारित। जैसे क्या होता है, कोई मशीन होता है, आपको पता ही है, मान लीजिए मशीन है, आप नया मार्केट से खरीद के लेके आएंगे किसी मशीन का, तो इसका कीमत मान लीजिए कितना है, एक लाख रुपये है, एज्यूम कर लेते हैं। कुछ दिन बाद इसको आप बेचेंगे, दो महीने चार महीने बाद, तो मूल्य में ह्रास हो जाएगा कि नहीं। तो वैसे क्वेश्चन आते हैं, तो उसके लिए एक यहाँ पे तरीका है, देखिए कि यदि किसी मशीन का वर्तमान मूल्य पी है, मशीन का अवमूल्यन की दर आर परसेंट है, यानी मान लीजिए आप कोई बाइक ही खरीद के लाते हैं मार्केट से, तो बाइक यदि खरीद के आप लाते हैं तो क्या है, मेरे गले में थोड़ा सा अभी प्रॉब्लम है तो एडजस्ट करेंगे इसको। देखिए तो मैं क्या बताया कि मशीन का मूल्य P है, आर परसेंट वार्षिक दर से क्या हो रही है, इसमें कमी आ रही है। तो आप बताइए इन वर्ष बाद इसका मूल्य क्या हो जाएगा, तो उसका तरीका ये है, P उसका मशीन का कीमत one minus R by hundred into N. ये बता रहा है कि क्योंकि क्या हो रहा है आप देख रहे हैं कमी हो रहा है, तो one minus R by hundred का पावर एन। यदि आपको पूछे कि इन वर्ष पूर्व बताइए यानी पहले, तो फिर क्या करेंगे, इसको डिवाइड कर देंगे सिंपल सा। जैसे एक देखिए क्वेश्चन देख लेते हैं, एक सिनेमा हॉल का मूल्य जो है प्रति वर्ष दस परसेंट कम हो जाता है। सिनेमा हॉल के टिकट की बात नहीं की जा रही है, पूरे सिनेमा हॉल की बात की जा रही है। कह रहा है कि दस परसेंट एक साल में कम हो जाता है। यदि सिनेमा हॉल का वर्तमान मूल्य मान लीजिए रुपीज एकाल इक्यासी लाख रुपया है, तो दो वर्ष पहले इसका मूल्य क्या था, तो देखिए वर्तमान मूल्य इसका कितना है, इक्यासी लाख, ठीक है। पूछ रहा है कि दो वर्ष पहले आप बताएं, तो पहले आपको बताना है, तो फॉर्मूला अपना ही करना है, P upon one minus R upon hundred का पावर एन। यदि दो वर्ष बाद बताना होता तो मल्टीप्लाई कर देते। तो देखिए सिंपल सा क्या है, इक्यासी है आपको, ठीक है, वन माइनस ह्रास कितने से हो रहा है, दस परसेंट से, तो दस बटा सौ, और पावर कितना है, कितने साल पहले बताना है जी, दो वर्ष पहले, तो इसका पावर दो कर दीजिए। तो देखिए इक्यासी अपन ये सौ माइनस दस कितना हो गया, नब्बे बटा सौ, ठीक है, नब्बे बटा सौ का पावर कितना है, दो है। सॉल्व कर दीजिए, इक्यासी इंटू सौ इंटू सौ और नीचे क्या हो गया, नब्बे इंटू नब्बे, ये दो शून्य से दो शून्य कैंसिल, नौ नौ एक यहाँ पे इक्यासी हो गया, नौ से नौ कट गया, आपका कितना आ गया देखिए हंड्रेड यानी सौ लाख, ठीक है। तो कैलकुलेशन था सिंपल, ठीक है। यही क्वेश्चन में एक चेंजेज यदि करता आपसे, मान लीजिए पूछ देता है कि दो वर्ष पूर्व ना पूछ के पूछ देता है कि दो वर्ष बाद बताइए, ठीक है, तब आप क्या करते हैं, formula P into one minus R by hundred का पावर क्या कर देते, एन कर देते, यानी इसको मल्टीप्लाई कर देते, ठीक है। तो हम लोग सारे कंसेप्ट को देख लिए। आइए अब हम लोग कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखते हैं। ये जो है आपको BPSC में जो पूछे हुए क्वेश्चन है उसको हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो ये आपको देखिए BPSC प्री 2019 का क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन ये पढ़े ध्यान से, लिख रहा है कि 80 विद्यार्थियों की एक कक्षा में 60% विद्यार्थी कैरम खेलते हैं, ठीक है। 60% विद्यार्थी क्या करते हैं आपको, कैरम खेलते हैं। 45% शतरंज खेलते हैं। फिर दे रहा है कि 10% विद्यार्थी न कैरम खेलते हैं और न शतरंज खेलते हैं। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि बताइए केवल केवल शतरंज खेलने वाले विद्यार्थियों की संख्या क्या है। तो देखिए इस क्वेश्चन में आपसे कुछ जो है percentage के अलावा भी कंसेप्ट मांगे गए हैं, ठीक है, जो आपको जनरली आनी चाहिए, ठीक है, ठीक है। जैसे देखेंगे आप मैं पहले यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ उसको। देखिए इस क्वेश्चन में आपको मेंशन नहीं किया गया है, अस्सी विद्यार्थियों की एक कक्षा है, तो चलिए पहले लिख लेते हैं डाटा। टोटल विद्यार्थी कितने हैं जी? टोटल विद्यार्थी हैं अस्सी, टोटल विद्यार्थी अस्सी हैं यहाँ पे, ठीक है, टोटल अस्सी विद्यार्थी हैं। इनमें क्या दिया है कि साठ परसेंट विद्यार्थी कैरम खेलते हैं। अब देखिए कैरम के लिए मैं सी लिख देता हूँ, साठ परसेंट विद्यार्थी कैरम खेलते हैं। इसके अलावा दिया है नेक्स्ट कि पैंतालीस परसेंट शतरंज खेलते हैं, ठीक है, तो शतरंज के लिए एस लिख देता हूँ, ये पैंतालीस परसेंट शतरंज खेलते हैं, ओके, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए क्या बोला है, दस परसेंट विद्यार्थी न कैरम खेलते हैं ना शतरंज खेलते हैं, यानी कैरम और शतरंज ये नहीं खेलने वालों की संख्या कितनी है, इसके लिए मैं यहाँ पे ये सिंबल दे रहा हूँ, ऐसे सिंबल होता नहीं है, जस्ट समझने के लिए लिखें कितने हैं, दस परसेंट। क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि केवल शतरंज वाला, यानी केवल शतरंज वाला, इसमें वर्ड लगा है केवल, बताइए कितने होंगे। अब देखिए क्वेश्चन में आपको दिया है टोटल खिलाड़ी कितने हैं, अस्सी, शतरंज खेलते हैं साठ परसेंट, सॉरी कैरम खेलते हैं साठ परसेंट, शतरंज पैंतालीस परसेंट, दोनों जो नहीं खेलते हैं कोई गेम वो है दस परसेंट, कुछ बच्चे जो है नहीं खेलते हैं कुछ भी। तो बताइए केवल वाला। अब यहाँ पे आप क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे तो देखिए क्या दिया है, अस्सी विद्यार्थियों की कक्षा में साठ परसेंट विद्यार्थी कैरम खेलते हैं। यहाँ पे केवल वर्ड यूज नहीं किया है कि ये जो साठ परसेंट विद्यार्थी हैं केवल और केवल कैरम खेलते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि साठ परसेंट विद्यार्थी जो है इसमें कुछ विद्यार्थी कैरम भी खेलते हो और साथ साथ क्या खेलते हो, शतरंज भी खेलते हो। केवल वर्ड मेंशन नहीं किया है और इस क्वेश्चन का यही ट्रिक है, यही कंसेप्ट या ट्रिक पॉइंट यही है, ठीक है। ये आप यदि समझ गए तो इस तरह का क्वेश्चन कोई भी कर सकते हैं, ठीक है। तो साठ परसेंट यदि विद्यार्थी मान लीजिए कैरम खेलते हैं तो इसमें से क्या होगा, कुछ शतरंज भी खेलते होंगे। यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, पैंतालीस परसेंट शतरंज खेलते हैं, इसका मीनिंग ये हुआ कि इसमें कुछ कैरम भी खेलते होंगे, ठीक है। चलिए इसको आप कैसे समझ सकते हैं, ये हम ले लेते हैं कैरम खेलने वाले विद्यार्थियों की संख्या और ये हो गया आपका शतरंज वाले, ठीक है। तो ये कैरम वाले हो गए, ये शतरंज वाले हो गए। तो देखिए नेक्स्ट केस, ये हो गया आपका कैरम और ये हो गया शतरंज, ठीक है। तो दिया था साठ परसेंट क्या खेलते थे आपको, कैरम खेलते थे, और पैंतालीस परसेंट क्या खेलते थे, शतरंज खेलते थे, ठीक है। तो मैं क्या बताया कि साठ परसेंट में ऐसा भी हो सकता है कुछ शतरंज भी खेलते हो, यानी ये वाले हिस्से की बात कर रहा था, ठीक है। यानी ये जो आपको दिया है क्वेश्चन में साठ परसेंट कैरम खेलते हैं, ये कौन वाला हिस्सा है, ये वाला पूरा, ये वाला जो पूरा हिस्सा दिख रहा है इसमें इसको भी शामिल करके साठ परसेंट है। यानी केवल कैरम खेलने वाले क्या हैं, आप देखिएगा यहाँ पे, तो केवल कैरम खेलने वाले यही हैं। ये वाला जो पर्सन आपको दिख रहा है ये केवल कैरम खेलने वाले हैं, ठीक है, केवल कैरम खेलने वाले यही है, यानी बाउंड्री लाइन ये है, ठीक है। ये यदि माइनस आप कर देते हैं तो केवल आ जाएंगे कैरम वाले। वैसे ही मैं बात करूं तो देखिए यहाँ पे शतरंज खेलने वाले की संख्या क्या दी है, पैंतालीस परसेंट दी है, लेकिन इस पैंतालीस परसेंट का मीनिंग क्या है, ये पूरा है आपको, ये पूरा हिस्सा है पैंतालीस परसेंट वाला, ठीक है, पूरा है पैंतालीस परसेंट वाला। नहीं, यहाँ पे देखिए क्या दिया है, पैंतालीस परसेंट खेलते हैं, इसका मतलब कुछ शतरंज भी और कुछ क्या होंगे आपको कैरम भी खेलते होंगे, यानी ये वाला जो बीच वाला हिस्सा आपको दिख रहा है ये दोनों में क्या है, कॉमन है, दोनों में क्या है, कॉमन है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा। चलिए मैं दूसरे तरीके से और बताता हूँ आपको एक और बार, देख ले कुछ लोगों को समझ में यदि नहीं आया होगा तो। देखे मैं बोला था ये जो है कैरम खेलने वाले हैं और ये क्या है, शतरंज खेलने वाले हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कैरम खेलने वाले ये हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दिया था क्वेश्चन में कि साठ परसेंट खेलते हैं और ये पैंतालीस परसेंट। तो मेरा कहने का तात्पर्य ये था, अगर कोई एक्सटर्नल नॉइज आ रहा है तो इसे आप इग्नोर करेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे साठ परसेंट क्या कर रहे हैं, कैरम खेल रहे हैं। तो आप देखिए ये वाला कैरम वाला हिस्सा कौन सा है, कैरम वाला पूरा हिस्सा ये पार्ट है, ये पूरा पार्ट यहाँ तक है कैरम वाला, ठीक है, कैरम वाला ये पूरा पार्ट है आपका, ठीक है। यानी ये वाले हिस्से का मैं पूरा बात कर रहा हूँ, ये क्या है, कैरम का है। लेकिन आप यहाँ पे ध्यान देंगे कि ये वाला जो हिस्सा आ रहा है यहाँ पे, ये वाला हिस्सा, ठीक है, ये वाला क्या है, ये ऐसे बच्चे हैं जो कैरम और शतरंज दोनों खेलते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ये साठ परसेंट के साठ परसेंट केवल कैरम नहीं खेलते हैं, ठीक है, केवल कैरम नहीं खेलते हैं, ठीक है। आपको अगर निकालना होगा तो मान लीजिए अगर यदि दस परसेंट होता क्वेश्चन में तो आपका क्या हो जाता है, साठ माइनस दस परसेंट, ठीक है, यानी पचास परसेंट यह हो जाता कैरम खेलते हैं, ठीक है। समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ये यहाँ पे एक एक्स्ट्रा कंसेप्ट था, इसीलिए मैं यहाँ पे डिस्कस किया इसको, ठीक है। इस क्वेश्चन में एक एक्सटर्नल कंसेप्ट भी आपसे मांगे गए थे। आप जब रीजनिंग वगैरह बनाते होंगे तो इस डायग्राम का आप यूज करते होंगे, ठीक है, सिलोलिज्म वगैरह में डायग्राम को यूज किया जाता है। तो बाकी डाटा सारा क्वेश्चन में है ही अपना, ठीक है। अब क्या करना है, सिंपल सा सॉल्व कर देना है, ठीक है। तो आप सिंपल सा आप क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे, ठीक है। तो टोटल कितना दिया था जी, टोटल यहाँ पे दिया था आपको अस्सी, ठीक है, टोटल अस्सी विद्यार्थी थे, ठीक है। उसके बाद दिया था आपको साठ परसेंट कैरम खेलते थे, तो कैरम वाला कितना था आपको, साठ परसेंट था, ठीक है। तो आप निकाल दें कैरम वाले हो जाएंगे कितने विद्यार्थी, तो अस्सी के साठ परसेंट यदि आप निकालेंगे, देखिए यदि अस्सी का आप साठ परसेंट निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, अभी हमने percentage सिखाई, अस्सी का साठ यानी शून्य, शून्य कैंसिल, यानी कितने हो गए, फोर्टी एट बच्चे हो गए कैरम वाले। अब आ जाइए शतरंज वाले की बात करें, ये कितना है, फोर्टी फाइव परसेंट, तो अस्सी का फोर्टी फाइव आप निकाल दें, forty five, forty five अपन हंड्रेड, ये शून्य से शून्य कैंसिल हो गया, ये हो गया आपको पाँच दूना दस हो गया, ये पाँच नौ पैंतालीस हो गया, ये दो चौके आठ हो गया, यानी नौ चौका छत्तीस। ये कितने आ गए शतरंज वाले, छत्तीस आ गए। जो कुछ नहीं खेलते हैं, ना ही ना ही शतरंज ना ही कैरम खेलते हैं, ठीक है, वो कितने हैं, दस परसेंट है, यानी अस्सी का दस परसेंट आप निकालेंगे तो अस्सी इंटू दस बटा सौ, यानी ये कितना हो गया, आठ हो गए, ठीक है। तब बताइए खेलने वाले कितने बच जाएंगे, आपको पता है टोटल है अस्सी और कुछ नहीं खेलने वाले हैं आठ, तो इसका मतलब खेलने वाले जो है, खेलने वालों की संख्या कितनी बच जाएगी, देखिए खेलने वाले जो बच जाएंगे वो अस्सी माइनस आठ। अब देखिए यहाँ पे मैं प्रॉपर स्टेटमेंट नहीं लिख रहा हूँ तो आप इसको समझ लेंगे, ऐसे एग्जाम में आपको प्रॉपर स्टेटमेंट की जरूरत नहीं है, बस अंडरस्टैंडिंग आपकी क्लियर होनी चाहिए। तो ये कितना आ गया, बहत्तर, यानी बहत्तर लोग ऐसे हैं जो गेम खेलते हैं। क्लियर है यहाँ तक, कोई डाउट नहीं है। अब बस यहाँ पे एक आप फार्मूला अप्लाई करेंगे, ठीक है। एक तरफ क्या है आपको कैरम और एक तरफ है शतरंज, तो आपने एक फार्मूला पढ़ा होगा, ठीक है, A union B equal to होता है आपको ए प्लस बी, ये डायरेक्ट यहाँ से आप निकाल देते हैं, माइनस ए इंटरसेक्शन बी, ठीक है। ये फार्मूला आपने देखा होगा कहीं, ठीक है, आप नहीं देखे होंगे तो इसको याद कर लेंगे। अब देखिए ये क्या है, यहाँ पे एक कैरम था और एक शतरंज था, तो कैरम और एक क्या है आपको शतरंज है, ठीक है, डॉलर का सिंबल हो गया, कैरम और शतरंज, तो ये क्या हो जाएगा, कैरम प्लस शतरंज माइनस इंटरसेक्शन कैरम इंटरसेक्शन शतरंज। तो आप देखिए, आप सभी को अब पता है कि टोटल जो है कैरम और शतरंज खेलने वाले की संख्या कितनी है, 72 है, तो इसके जगह पर 72 रख दें। कैरम खेलने वाले की संख्या दी है क्या क्वेश्चन में, दी है, अभी हमने निकाला था, कितना था देखिए कितना था, 48, ठीक है, तो यहाँ पे आप लिख देंगे 48। शतरंज वाले की संख्या कितनी दी है, 36, तो यहाँ पे आपको इसका वैल्यू बिल्कुल निकल जाएगा। यहाँ से क्या निकलेगा देखिए 72 है ये, और ये दोनों को ऐड करके इधर भेजेंगे आप माइनस में, तो क्या हो जाएगा छः आठ चौदह और ये चार तीन सात एक आठ इक्वल टू कितना हो गया माइनस सी इंटरसेक्शन एस। यहाँ से देखिए कितना आ गया, चार में से दो गया दो और ये आठ में से सात गया एक, माइनस आ गया, यानी सी इंटरसेक्शन और ये माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, यानी यहाँ से देखिए क्या आ गया, ये सी इंटरसेक्शन एस कितना आ गया आपको बारह आ गया, ठीक है। यानी ये क्या है, दोनों वाले हमारा डाटा निकल गया, दोनों गेम खेलने वाले क्या हो गए, डाटा हमारा निकल गया। यानी जो मैं आपको यहाँ बनाया था, ये कैरम वाला हो गया, ये शतरंज वाला हो गया, ठीक है, तो एक कैरम हो गया, शतरंज हो गया, ठीक है। ये कितने थे लोग, अभी हम लोग निकाल लिए थे, देखे ऊपर ये 48 थे और ये आपको 36 थे। ये कितने थे, ये 48 थे, 48 थे और ये 36 थे। और ये वाला डाटा हम लोग निकाल लिए, कितना आ गया, 12 आ गया, ठीक है। बस अब जितना भी क्वेश्चन आपसे पूछता है बना सकते हैं आप। देखिए पहला क्वेश्चन क्या पूछा था कि केवल शतरंज खेलने वाला बता देते, बता दीजिए आप केवल शतरंज वाले, ठीक है। तो केवल शतरंज वाले कितने हो जाएंगे, टोटल तो है 36 ये सब, और ये आपको पता ही हो गया, तो यही वाला पर्सन तो आपको निकालना है, केवल ये वाला पर्सन, ठीक है। केवल शतरंज वाला बता दें तो क्या कर देंगे आप, केवल शतरंज वाले कितना हो जाएंगे यहाँ से, ये हो जाएगा 36 माइनस कितना हो जाएगा 12, यानी कितना हो जाएगा छः माइनस दो चार और तीन माइनस एक दो, यानी आंसर क्या हो गया 24। आपसे पूछ देता केवल आप कैरम वाला बताएं तो क्या करते आप, 48 माइनस बारह कर देते तो आपका आंसर आ जाता छः और तीन छत्तीस आ जाता। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन में आपका ऑप्शन क्या बन गया, ऑप्शन हो गया आपका 24, ठीक है। ये आपका आंसर सही हो गया। I think सारे लोगों को समझ में आ गया होगा। मैं जो है काफ़ी इसको जो है आराम से इसको जो है डिस्कस किया हूँ। देखिए नेक्स्ट देखिए, अब ये क्वेश्चन भी वैसे ही कुछ दिख रहा है, इसको आप सॉल्व कर लेंगे। देखिए क्या दिया है, परीक्षा में प्रत्येक उम्मीदवार हिंदी अथवा इतिहास अथवा दोनों लेते हैं, जो आपको छियासठ परसेंट हिंदू हिंदी और उनसठ परसेंट इतिहास लेते हैं। कुल उम्मीदवारों की संख्या 3000 दी है, तो बताइए कितने उम्मीदवार हिंदी और इतिहास दोनों लेते हैं। सेम क्वेश्चन ऐसा ही है ये भी आपको, ठीक है। आपको देखिए क्या दिया है यहाँ पे, ध्यान दीजिएगा, डायग्राम आप बना लें, ठीक है। अच्छा देखिए यहाँ पे ये हिंदी वाला डायग्राम हो गया, ठीक है, और ये हो गया आपका इतिहास वाला, तो इसको मैं एच आई एस लिख देता हूँ, इसको एच आई एन लिख देता हूँ, ठीक है। अब देखिए हिंदी वाले कितने हैं यहाँ पे, 66%, इतिहास वाले देखिए कितने, 59%, ठीक है, ये दिया है आपको। अब देखिए ये 66% है, तो यहाँ पे आपको देखना होगा कि कुछ ऐसे विद्यार्थी होंगे, कुछ ऐसे विद्यार्थी होंगे जो हिंदी के अलावा हिस्ट्री भी लिए होंगे, ये विद्यार्थी हैं। और कुछ ऐसे विद्यार्थी हैं जो हिस्ट्री के अलावा हिंदी, यानी ये बीच वाले जो आपको येलो कलर वाले दिख रहे होंगे, ये विद्यार्थी हिंदी और हिस्ट्री दोनों वाले हैं। और ये 66 में इंक्लूड है, ये 59 में भी इंक्लूड है। टोटल आपको दिया है उम्मीदवारों की संख्या 3000। तो पूछ रहा है कि कितने उम्मीदवार हिंदी और इतिहास दोनों लिए हैं, यानी आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, यही आपको बताना है। आपको क्या बताना है यहाँ पे, ये जो बीच वाले हैं ये कितने हैं टोटल, तो आप निकाल सकते हैं। अभी हम जैसे बताएं वैसे ही आप अप्लाई करके निकाल सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे हिंदी वाले टोटल कितने दिए, 66, ठीक है, एच आई एन लिख देते हैं, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व कर देते हैं। इतिहास वाले जो हैं कितने हैं आपको 59। ऐसे आप इस क्वेश्चन को बना सकते हैं। अब मान लेते हैं, देखिए कुल उम्मीदवार होते कितने हैं, 100% ही तो होते हैं, ठीक है, 100% से ज़्यादा कुछ होता नहीं है, ठीक है। तो आप देखेंगे कुल 100 होते हैं, ठीक है। अब देखिए दोनों विषय में लेने वाला उम्मीदवारों की संख्या हम एज्यूम कर लेते हैं, ठीक है, ये हमको पता नहीं है, बाकी वो फार्मूला जो मैं बताया उससे भी आप अप्लाई करके निकाल सकते हैं, लेकिन एज्यूम हम लोग कर लेते हैं। ये जो लोग हैं ये एक्स है टोटल, ठीक है, आप लिख लेंगे, एज्यूम करेंगे कि एक्स है। तो देखिए हंड्रेड इक्वल टू क्या हो जाएगा, सिक्सटी सिक्स, ठीक है, और ये प्लस कितना हो जाएगा जी, फिफ्टी नाइन, वही फार्मूला मैं लगा रहा हूँ, और ये कितना हो जाएगा आपको मैं बताया था माइनस और एक्स हो गया, ठीक है। इसको एज्यूम कर लीजिए एक्स, चाहे तो आप लिख सकते थे हिंदी इंटरसेक्शन हिस्ट्री, यही ना फार्मूला अभी हम लोग बताए थे। A union B equal to क्या था, A plus B minus A intersection B. A intersection B का मतलब होता है दोनों में कॉमन, तो यही आपको निकालना है, तो आप निकाल दे डायरेक्ट, इसमें क्या दिक्कत है। सौ माइनस इसको राइट साइड में लेके जाएंगे तो ये कितना हो गया नौ छः पंद्रह, और ये कितना हो गया पाँच छः ग्यारह, ठीक है, ग्यारह एक बारह, यही हो जाएगा, ठीक है, इक्वल टू माइनस सिक्स, नौ छः पंद्रह और पाँच छः ग्यारह एक बारह, ये कितना आ गया माइनस पच्चीस इक्वल टू माइनस सिक्स, तो माइनस माइनस कैंसिल, यानी एक्स का वैल्यू कितना आ गया यहाँ से पच्चीस आ गया। एक्स का वैल्यू कितना निकल के आ गया पच्चीस आ गया, यानी ये बीच वाले जो आपको दिख रहे हैं ये कितने परसेंट आ गए, पच्चीस परसेंट आ गए। लेकिन आपको आंसर पच्चीस परसेंट में नहीं, यहाँ पे पूछा है संख्या में, तो आपको टोटल तो तीन हज़ार पता ही है, पच्चीस परसेंट निकालना है तो क्या दिक्कत है, तीन हज़ार का पच्चीस परसेंट निकाल दीजिए, तीन हज़ार का पच्चीस परसेंट कितना हो जाता है पच्चीस बटा सौ, दो शून्य से दो शून्य कैंसिल, कितना आ गया सात सौ पचास, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो आपका आंसर हो गया यहाँ पे सात सौ पचास। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। दोनों question as it is same थे, अब आपसे ऐसे क्वेश्चन यदि पूछे जाएंगे तो आपको बिल्कुल सॉल्व करना चाहिए, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये सब छोटे छोटे क्वेश्चन है। एक व्यक्ति है अपनी आय का जो है देखिए सिक्सटी सिक्स पूर्णांक दो बटे तीन परसेंट खर्च करता है और बारह सौ रुपये प्रति महीने बचा लेता है, तो बताइए मासिक खर्च में उसका मासिक खर्च क्या है। अब देखिए सिंपल सी कहानी ये है कि आपको दिया है खर्च कितना दिया है, देखिए खर्च कितना दिया है सिक्सटी सिक्स पूर्णांक दो बटा तीन। अब बताइए टोटल कितना होता है, टोटल हंड्रेड परसेंट होता है, खर्च कर दिया कितना ये, तो बचाएगा कितना, सौ में से इसको माइनस कर लीजिए, सिंपल सी बात है। देखिए सौ में से इसको माइनस कीजिएगा तो ये सिक्सटी थ्री में ये हो जाएगा छः थ्री अट्ठारह, छः थ्री अट्ठारह एक उन्नीस, तो ये आ जाएगा दो सौ बटे तीन, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा तीन सौ माइनस दो सौ, यानी कितना आ गया सौ बटा तीन आ गया, इसका कितना बचत आ गया। अब आपको पता है कि ये बचत कितने के बराबर है, बारह सौ के बराबर है, तो आप क्या कर लेंगे, ये देखिए सौ बटा तीन परसेंट इक्वल टू कितना हो गया बारह सौ हो गया, ठीक है। तो यहाँ से आप सौ परसेंट इक्वल टू निकाल देंगे तो कितना आ जाएगा बारह सौ इंटू तीन, ठीक है, कितना आ गया ये, यहाँ पे देखिए बारह सौ इंटू तीन कितना हो जाएगा आपको, निकाल लिए आप, ठीक है। अब आपसे क्या पूछा है, उसका मासिक खर्च क्या है, यानी आपको क्या निकालना है, इसका वैल्यू निकालना है। तो यहाँ से इसका वैल्यू तो निकल ही गया, ठीक है।
क्लियर है, समझ में आ गया होगा। देखिए सिंपल सा है, टोटल खर्च कितना होता है, सौ परसेंट होता है, ठीक है, आपको इतना ये खर्च कर देता है। अच्छा, इसको आपको यदि फ्रैक्शन में पता होता उस मेथड से भी आप इस क्वेश्चन को ट्राई करेंगे। सौ परसेंट टोटल होता है, इतना खर्च कर देता है तो बचाएगा इतना ना, तो सौ में से यदि आप माइनस करते हैं तो कितना आता है, ये कितना आ गया था, सौ बटे तीन परसेंट, कोई दिक्कत नहीं है, इतना ही बचाता है ना। और बोल रहा है कि बारह सौ रुपये प्रति महीने बचाता है, तो आपको कुछ नहीं करना था, इसको बारह परसेंट बारह सौ के इक्वल कर देना था। अब सॉल्व कर लीजिए, क्या दिक्कत है। तो आपको पूछा था कि मासिक खर्च यानी ये निकालना है, तो सौ बटे तीन सौ परसेंट का मतलब है बारह सौ, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, छियासठ पूर्णांक दो बटे तीन का एक एक नियम यहाँ पर लगा के आप निकाल सकते हैं। तो देखिए कितना हो जाता, बारह सौ, ठीक है, और ये सौ बटे तीन नीचे चला जाता, ठीक है, और इंटू कितना निकालना था आपको, छियासठ, तो छियासठ दो बटे तीन, इसको कैलकुलेट कर लेते। आप जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो देखिए कितना बनेगा, ये बारह सौ हो गया, ठीक है, और इसको आप डायरेक्ट क्या लिख सकते हैं, दो सौ बटे तीन लिख सकते हैं, चाहे तो इसको दो सौ बटे तीन लिख लें, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब कैलकुलेशन ही बच गया, ये बारह सौ बटा एक हो गया, ये तीन बटा आपको कितना हो गया, हंड्रेड हो गया, और इंटू कितना हो गया, दो सौ बटे तीन, तीन से तीन कैंसिल, सौ से ये दो सौ हो गया, बारह दूना चौबीस, आपका आंसर क्या बन गया, चौबीस सौ। देखिए ऑप्शन में, ऑप्शन ए चौबीस से आपका आंसर बन गया, ठीक है। अब जिसको कैलकुलेशन में दिक्कत हो रहा होगा, ठीक है, ये इसको चाहे तो फ्रैक्शन मेथड से भी बना सकते हैं। अब देखिए कैसे आप बना सकते हैं, साढ़े छियासठ परसेंट दिया है, इसको फ्रैक्शन में आपको यदि मान लीजिए याद नहीं आ रहा है कैसे चेंज करें, तो ये कितना होता है ऐसे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ अंठानवे, यानी कितना आ गया दो सौ बटे तीन परसेंट। मैं क्या बताया था, percentage से आपको फ्रैक्शन में बदलना था तो क्या करना था। अब देखिए दो चीज़ मैं बताया हूँ, fraction to percentage, fraction to percentage के लिए सौ से गुना और percentage टू फ्रैक्शन के लिए सौ से डिवाइड। तो ये कितना है, दो सौ बटे तीन, कितना से डिवाइड करना है, सौ से, ठीक है। तो देखिए कितना हो गया, दो सौ बटे तीन, कुछ नीचे नहीं है, एक लिख दें, तो ये कितना हो गया सौ, जीरो से जीरो कट गया, जीरो से जीरो। अब यदि आपको चार्ट याद रखता तो आप डायरेक्ट यहाँ पे दो बटे तीन लिख लेते, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि साढ़े छियासठ परसेंट का जो है, छियासठ दो बटे तीन का मतलब क्या हो गया, दो बटे तीन। अब आप देखिए इसका मीनिंग आपका क्लियर है तो क्वेश्चन बिल्कुल इजीली बन गया। ये तीन क्या है, टोटल है, और तीन का साढ़े छियासठ परसेंट क्या है, ये दो है। इसका मतलब ये हुआ इतना खर्च करता है तो बचाता कितना है, तीन टोटल है, तीन में दो खर्च कर लेता है तो बचाएगा कितना, तो एक बराबर कितना हो गया, बारह सौ हो गया। तो आपसे क्या पूछा था कि आप बताइए कितना खर्च करता है, तो खर्च दो ही ना करता है, तो दो से मल्टीप्लाई कर देते, दो सौ इंटू बारह सौ कितना आ जाता है आंसर, चौबीस सौ, ठीक है। तो इस मेथड से भी आप ट्राई करेंगे, जो भी मैं क्वेश्चन बना रहा हूँ उसको भी ट्राई करेंगे आप। आगे चलिए देखते हैं हम लोग कुछ और क्वेश्चन।
अब ये भी क्वेश्चन हम लोग ऑलरेडी सॉल्व कर लिए थे, आप लोग देखी थे, ये क्वेश्चन हम लोग का सॉल्व हो गया था। फिर भी यहाँ पे देख लें, मैं हिंट देता हूँ। देखिए चार नंबर क्वेश्चन दिया है कि कोई व्यक्ति है, इसका मूल वेतन कितना था, सतहत्तर सौ रुपया, महंगाई भत्ता एक सौ पच्चीस परसेंट से एक सौ बत्तीस परसेंट हो जाता है, ठीक है। पहले महंगाई भत्ता जो है एक सौ पच्चीस परसेंट था, वो बढ़ के कितना हो जाता है, एक सौ बत्तीस। तो कर कटौती में बीस परसेंट से बढ़ के बाईस परसेंट हो जाता है, तो वेतन कितना परसेंट बढ़ा, इसको आप सॉल्व करेंगे, आपके लिए होमवर्क रहा, ठीक है। देखिए सिंपल सा क्वेश्चन में क्या दिया है, मूल वेतन दिया है, तो टोटल वेतन दिया है सतहत्तर सौ, ठीक है। आपको बता रहा है कि महंगाई भत्ता एक सौ पच्चीस परसेंट है पहले, ठीक है, महंगाई भत्ता मिलता है। एक्चुअली में देखिए क्या होता है, महंगाई बढ़ती है तो गवर्नमेंट की तरफ से एक महंगाई भत्ता मिलता है, तो महंगाई भत्ता एक सौ पच्चीस से बढ़ के कितना हो जा रहा है। अब देखिए, अब यहाँ पे एज्यूम कर लीजिएगा कि टोटल वेतन आप जो है सौ रुपये एज्यूम कर लीजिएगा। महंगाई भत्ता जब एक सौ पच्चीस परसेंट बढ़ेगा तो कितना हो जाएगा आपका, दो सौ पच्चीस परसेंट हो जाएगा, ठीक है। अब आप क्या कीजिएगा, बीस परसेंट छूट इस पर निकालिएगा। फिर दूसरा केस क्या कीजिएगा, महंगाई भत्ता एक सौ बत्तीस परसेंट बढ़ाइएगा और छूट उस पर क्या कीजिएगा, बाईस परसेंट। अब देखिएगा दोनों का डिफरेंस क्या आ रहा है, तो आपको पता चल जाएगा कि वृद्धि हुई है या कमी हुई है। तो इसको आप सॉल्व करेंगे, यदि सॉल्व नहीं होता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, मैं इसको सॉल्व कर दूंगा। ऐसे मैं जो तरीका बताया उसी से करेंगे। दूसरा तरीका मैं आपको बताया हूँ, percentage से फ्रैक्शन में चेंज करके वैसे भी आप कर सकते हैं। तो मैं क्या बताया यहाँ पे, कुल वेतन सत्रह सौ है, सतहत्तर सौ है। आप क्या कीजिएगा, आप एज्यूम कर लीजिएगा कि महंगाई जो है, आपको पता ही है महंगाई एक सौ पच्चीस परसेंट बढ़ा है, तो वृद्धि कितना हो जाएगी। देखिए सौ परसेंट तो जनरली होता है, कुछ नहीं होता है, वृद्धि हुआ है तो एक सौ पच्चीस परसेंट का वृद्धि हो गया तो कितना हो जाएगा, दो सौ पच्चीस, ठीक है। पहला केस ये बन जाएगा, ठीक है। अब दूसरा केस क्या बनाइएगा आप, दो सौ पच्चीस, देखिए, अच्छा चलिए इसको मैं एक हिंट देकर यहाँ पे बता देता हूँ। सतहत्तर सौ हो गया, ठीक है, सतहत्तर सौ का दो सौ पच्चीस, ठीक है। छूट कितना देता है जी, बीस परसेंट पहले केस में, तो अस्सी बटा क्या कीजिएगा, सौ, सौ इंटू ये सौ हो गया। इसको आप सॉल्व कीजिएगा तो एक आपको रुपया आ जाएगा। दूसरा कंडीशन क्या कीजिएगा, दूसरा कंडीशन फिर लिखिएगा सतहत्तर सौ। अब महंगाई भत्ता कितना बढ़ रहा है, बत्तीस परसेंट, तो अब बत्तीस परसेंट जब महंगाई भत्ता बढ़ रहा है, सॉरी एक सौ बत्तीस बढ़ रहा है ना, एक सौ बत्तीस ही है, ठीक है, हाँ एक सौ बत्तीस है, तो दो सौ में एक सौ बत्तीस जब ऐड कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, दो सौ बत्तीस हो जाएगा। अब छूट कितना दे रहा था, बाईस परसेंट, बाईस परसेंट का मतलब हो गया अठहत्तर, अब बटे सौ कीजिएगा, सौ इंटू सौ, इसका दोनों का आंसर निकालिएगा, जो भी डिफरेंस होगा वही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। चलिए तो मैं फॉर्मेट भी पूरा आपको बता ही दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। बेसिक से जो है बताने में लेक्चर थोड़ा लंबा ही हो जाता है, ठीक है। बाकी जो है आप लेक्चर को अधिक से अधिक शेयर करें लोगों में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग अब इसका लाभ उठा सके। सब्सक्राइब भी जरूर कर लेंगे आप। नेक्स्ट देखें, तो एक क्वेश्चन नेक्स्ट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच, एक परिवार है, अपनी आय का तीस परसेंट भोजन पे खर्च करता है, दस परसेंट वस्त्र पे खर्च करता है, अठारह परसेंट मकान पे, सात परसेंट उसका अन्य खर्च है। तो परिवार का मासिक आय यदि चार हज़ार रुपया है तो पंद्रह हज़ार रुपया बचाने के लिए उसको कितना टाइम लगेगा, बना सकते हैं इसको इजीली। चलिए मैं इसको सॉल्व कर देता हूँ। क्वेश्चन नंबर पाँच है, आपको क्या दिया है यहाँ पे, परिवार का मासिक आय कितना है, तो यहाँ परिवार का जो है टोटल आय कितना दिया है, चार हज़ार रुपया रुपीज है इसका, चार हज़ार रुपया, ठीक है, ये टोटल आय है परिवार का। अब देखिए नेक्स्ट आपको क्या दिया है, नेक्स्ट दिया है आपको कि ये लोग खर्च कितना करते हैं। तो देखिए बचत कितना करेंगे ये लोग, डायरेक्ट मैं बना देता हूँ, बचत ये लोग करेंगे कितना, ठीक है, तो सौ माइनस, देखिए जितना खर्च कर लेंगे उतना ही बचत करेंगे। तो देखिए खर्च कितने कर रहे हैं, तीस प्लस दस, तीस परसेंट भोजन पे, दस परसेंट वस्त्र पे, अट्ठारह परसेंट मकान पे और सात परसेंट अन्य। ये कितना हो गया, तीस दस चालीस, चालीस और दस पचास, अड़तालीस, अड़तालीस और सात कितना हो गया, आठ सात आपको पंद्रह, पचपन परसेंट लोग क्या करते हैं, खर्च कर लेते हैं, ठीक है, क्लियर है। तो देखिए सौ माइनस पचपन कर दीजिए, ये कितना हो गया, यानी पैंतालीस परसेंट ये लोग बचाते हैं। पैंतालीस परसेंट क्या करते हैं लोग, बचाते हैं। इतना तक क्लियर होगा, किसी को डाउट नहीं होगा, ठीक है। अब देखिए पैंतालीस परसेंट ये लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे देखिए हम तीस परसेंट भोजन पे है, तीस दस चालीस, चालीस दस पचास, आठ अंठावन। अच्छा यहाँ पे देखिए ये कैलकुलेशन थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है, यहाँ पे क्या है, ये तीस दस चालीस हो जाएगा, चालीस दस पचास, आठ अंठावन, अंठावन साठ पैंसठ हो जाएगा, ये पैंसठ परसेंट। तो सौ माइनस पैंसठ आप करेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पे, दस में से पाँच गया पाँच और ये नौ में से तीन, यानी कितना आ गया, यानी ये लोग पैंतीस परसेंट बचाते हैं। क्लियर है, कितना बचाते हैं, पैंतीस परसेंट ये लोग बचाते हैं। अब हमको बचत निकल गया, कितना बचाते हैं, टोटल आय आपको पता ही है, तो आप निकाल लें ये लोग बचत एग्जैक्ट कर कितने रहे हैं। तो चार हज़ार ये लोग का क्या है, टोटल मंथली इनकम है, पैंतीस परसेंट बचाते हैं तो पैंतीस बटा हंड्रेड। तो देखिए कितना आ गया ये, ये आप निकालेंगे तो इतना आ गया, चार पच्चीस बीस और चार तीन बारह दो चौदह, यानी चौदह सौ रुपया ये लोग एक महीने में बचाएंगे। अब देखिए ये लोग को बचाना कितना है, पंद्रह हज़ार रुपये बचाना है, तो कितने महीने में बचाएंगे, तो डिवाइड कर दे डायरेक्ट, ठीक है, पंद्रह हज़ार टोटल ये लोग को बचाना है। कितना बचाना है, पंद्रह हज़ार बचा रहे हैं कितने एक महीने में, चौदह सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल। अब यहाँ से सॉल्व कर ले आप, देखिए ये हो जाएगा आपको दो सते चौदह, ये हो जाएगा आपको दो सते चौदह, एक दो पचे दस, और ये हो गया जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे आप ये सही है ना, पन, कितना दिया था आपको डाटा, पंद्रह हज़ार ही दिया था, पंद्रह पे तीन जीरो, हाँ ठीक है। देखिए यहाँ पे पंद्रह हज़ार ही दिया था, मैं यहाँ पे एक लाख पचास हज़ार शायद लिख दिया था, पंद्रह हज़ार दिया था, यही दिया था आपको। बच बच कितना रहा एक महीने में इनका, चौदह सौ रुपया, ठीक है। तो एक महीने में चौदह सौ जो है बच रहा है इनको, पंद्रह हज़ार कितने महीने में बचेगा ये निकालना है। दो शून्य से दो शून्य कैंसिल हो गया, ये दो सते चौदह हो गया, ये आपको दो सते चौदह और एक और जीरो कितना हो गया आपको यहाँ पे, दो सते चौदह और एक जीरो दो पचे दस, पचहत्तर बटा सात आ गया। अब इस पचहत्तर बटा सात तो जो डायरेक्ट अब डिवाइड नहीं हो रहा है, अप्रोक्स देखे कितना आ रहा है, तो सात एकम सात, तो ये लगभग कितना आएगा आपको यहाँ से देखे तो लगभग दस जो है आएगा, दस दशमलव सात आ रहा है यहाँ पे लगभग, ठीक है। तो देखिए पचहत्तर डिवाइड सात आ रहा है, तो ये लगभग आपको टेन पॉइंट सेवन के करीब आ रहा है, एग्जैक्ट नहीं आ रहा है, ठीक है। यदि सतहत्तर होता तो ग्यारह आ जाता। इसका मतलब क्या हुआ, आप अप्रोक्स यहाँ पे एज्यूम कर लेंगे और दस दशमलव सात को क्या एज्यूम कर लेंगे आप, ग्यारह एज्यूम कर लेंगे, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे देखें, आपका आंसर हो जाएगा ग्यारह मंथ। हो सकता था एग्जैक्ट भी आ जाए, लेकिन यहाँ पे एग्जैक्ट नहीं आया था, तो यहाँ पे आंसर हम लोग ग्यारह मंथ कर लेंगे। चलिए आगे देखें, अगला क्वेश्चन है, यदि एक वृत्त की त्रिज्या को दोगुनी कर दी जाए तो उसका क्षेत्रफल कितना बढ़ जाएगा। आप इजीली बना सकते हैं इसको, ठीक है। देखिए आप सभी को पता होगा, ठीक है, देखिए वृत्त का त्रिज्या दोगुनी कर रहा है, देखिए आर, आर की बात कर रहा है, ठीक है। आपको पता है वृत्त का क्षेत्रफल कितना होता है, पाई आर स्क्वायर, यही होता है कोई भी वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर. अब देखिए पहले आर आर ही था, अब आर क्या हो रहा है, आर जो है टू आर हो जा रहा है, तो टू आर जब हो जाएगा आर की जगह पे तो नया क्षेत्रफल, ये देखिए ये आपको जो है पुराना एरिया कितना हो जाएगा, पुराना, ठीक है, पाई आर स्क्वायर, नया कितना हो जाएगा, तो अब आर के बदले क्या रख देना है, टू आर, तो पाई इंटू टू आर का स्क्वायर, तो ये कितना आ गया देखे तो पाई इंटू टू का पावर जो है स्क्वायर, यानी फोर आर स्क्वायर हो गया, यानी ये पुराना है ये नया है। देखिए अंतर कितने का हुआ है, ये फोर पाई आर स्क्वायर है, ये पाई आर स्क्वायर है, तो अंतर कितने का हो जाएगा, वृद्धि कितने की हो जाएगी, फोर पाई स्क्वायर में से पाई आर स्क्वायर आप माइनस करेंगे, four pi r square minus pi r square, तो कितना आ जाएगा, थ्री पाई आर स्क्वायर, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आपका अंतर निकल गया, ठीक है। तो percentage में निकालना है, तो percentage चेंज क्या हो जाएगा, ठीक है, percentage चेंज हो जाएगा three pi r square divide pi r square into hundred, ठीक है। तो ये पाई आर स्क्वायर से पाई आर स्क्वायर कैंसिल, ये कितना आ जाएगा तीन सौ परसेंट, कितना आ जाएगा तीन सौ परसेंट। अब देखिए आंसर, ठीक है, आंसर देखिए क्या दिया था आपका, तो ये तीन सौ परसेंट यहाँ पे आंसर बन गया आपका, ठीक है। आगे देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है, बना सकते हैं आप इसको। एक संख्या का इक्यावन परसेंट सात सौ चौदह है, तो संख्या का उनचालीस परसेंट कितना होगा, तो आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक। देखिए संख्या पता नहीं है, ठीक है, लेकिन ये दिया है आपको कि इसका इक्यावन परसेंट कितना है, सात सौ चौदह है। देखिए अब एज्यूम कर लेते हैं संख्या मान लीजिए एक्स है, तो इसका इक्यावन परसेंट कितना दिया है, इक्यावन परसेंट का मतलब क्या होता है, इक्यावन, इक्यावन बटा सौ कितना दिया है, सात सौ चौदह। तो एक्स का वैल्यू निकाल लें आप यहाँ से, तो देखिए क्या हो जाएगा ये सात सौ चौदह इंटू हंड्रेड डिवाइड इक्यावन, ठीक है। ये आपको देखें आप डायरेक्ट ये कट जाएगा, ये यहाँ पे देखेंगे तो देखिए सत्रह से कट जाएगा, सत्रह तीन इक्यावन, फिर ऊपर वाला कटाए, ठीक है, ये एग्जैक्ट यहाँ से जो है आपको डिविजिबल हो जाएगा, ठीक है। और जो भी आंसर आएगा फिर उसका आपको थर्टी नाइन परसेंट आप निकाल दें, ठीक है, आपका आंसर बन जाएगा, ठीक है। तो देखें यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, इक्यावन से यदि आप कटाएंगे डायरेक्ट, देखिए इक्यावन से कुछ लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा, तो देखें इक्यावन एकम इक्यावन हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ये जीरो हो गया, ये दो हो गया, ठीक है, और ये हो गया चार। अब इक्यावन से चार में मल्टीप्लाई करेंगे दो सौ चार आ जाएगा, यानी कितना आ गया चौदह बार में डायरेक्ट ये क्या हो रहा है, कट जा रहा है। तो क्या करेंगे यहाँ पे इक्यावन से चौदह करेंगे तो यहाँ पे चौदह आ गया, तो ये कितना आ गया आपको चौदह इंटू डबल हंड्रेड नहीं चौदह सौ, चौदह सौ एक्स का कीमत निकल गया। पूछ रहा है इसका उनचालीस परसेंट कितना होगा, तो क्या करना होगा सिंपल सा चौदह सौ का उनचालीस परसेंट निकाल दीजिए, तो उनचालीस बटा सौ, दो शून्य से दो शून्य कैंसिल, और मल्टीप्लाई करें आंसर आएगा। चौदह में नौ से मल्टीप्लाई करेंगे आपको क्या पता है एक सौ जो है छब्बीस आता है, तो छः आ गया, बारह उसमें रिमाइंडर बच गया, चौदह तिया बयालीस, बयालीस और बारह कितना हो गया, बयालीस दस बावन दो चौवन, यानी पाँच सौ छियालीस, ठीक है। पाँच सौ छियालीस क्या हो गया आपका आंसर हो गया, ठीक है। तो सिंपल क्वेश्चन था, इसमें कुछ ज़्यादा करना नहीं था, ठीक है, आपको दिया हुआ था, ठीक है, कि संख्या, एक संख्या का इक्यावन परसेंट इतना था, अब संख्या नहीं पता था तो हम संख्या को एक से जूम कर लिए, संख्या यहाँ से निकल गया, फिर हम लोग निकाल लिए। आगे देखिए क्वेश्चन नेक्स्ट, ये क्वेश्चन में हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। एक शहर की जनसंख्या मान लीजिए इतनी है, प्रति वर्ष पाँच परसेंट के दर से बढ़ती है, तो बताइए शहर की जनसंख्या दो वर्ष बाद क्या होगी। तो इसका फॉर्मूला भी आपको मैं बताया था, डायरेक्ट वहाँ से आप कर लेंगे। बाकी दूसरा तरीका भी मैं बताया था आपको, देखिए पाँच परसेंट से बढ़ रही है, ठीक है, तो as it is same question है ये। पाँच परसेंट का मतलब क्या हो जाएगा, एक बटे बीस हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। यानी बीस से क्या हो रहा है, इक्कीस हो रहा है, और बीस से क्या हो रहा है, इक्कीस हो रहा है, दो वर्ष तक बढ़ रहा है। तो देखिए ये बीस बीस कितना हो गया, चार सौ हो गया, ठीक है, और ये इक्कीस इक्कीस होता है चार सौ इकतालीस। तो चार सौ पहले था, अब चार सौ इकतालीस हो जाएगा। अब आपको पता है कि चार सौ कितना दिया है क्वेश्चन में, देखिए ना चार सौ कितना क्वेश्चन में दिया है, चार सौ यूनिट का वैल्यू दिया है one seven six four zero, ठीक है। तो यहाँ से एक यूनिट का वैल्यू आपको निकल जाएगा one seven six four double zero divide four hundred, एक का वैल्यू निकल गया, आपको वैल्यू निकालना है चार सौ इकतालीस का, निकाल लेंगे आप, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। ऐसे बढ़ा कितना है, इकतालीस ही बढ़ा है, ठीक है। तो एक का वैल्यू अगर निकल गया तो आप इकतालीस का वैल्यू भी निकाल सकते हैं। एक का वैल्यू कितना निकल गया देखिए वन सेवन सिक्स फोर पे डबल जीरो डिवाइड कितना था आपको यहाँ से देखें ये क्या लिखा था मैं इधर फोर हंड्रेड, ठीक है, तो फोर हंड्रेड इंटू कितना हो जाएगा, कितना बढ़ा है यहाँ पे, फोर्टी वन बढ़ा है, फोर्टी वन, ठीक है। डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल हो गया, ये चार से कैंसिल हो जाएगा आपको, चार चौके सोलह, चार चौके सोलह, चार एकम चार, चार सौ इकतालीस में आप इकतालीस से मल्टीप्लाई करें, इतना है वृद्धि हो गया, ठीक है। और इसमें ऐड कर दे आपका आंसर आ जाएगा। तो एक तरीका ये हो गया, ठीक है। दूसरा तरीका डायरेक्ट फार्मूला रख के आप बना सकते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ, एक नगर की जनसंख्या दी है पंद्रह हज़ार, उसके पुरुषों की जनसंख्या, पुरुषों की संख्या आठ परसेंट है और स्त्रियों की संख्या है दस परसेंट वृद्धि हुई है, वृद्धि हो जाती है। तो आप बताएं नगर में स्त्रियों की संख्या की कितनी वृद्धि हुई। इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करेंगे, मैं आपको हिंट देता हूँ। देखिए क्या दिया है, नगर का कुल जनसंख्या दिया है कितना, पंद्रह हज़ार, कितना दिया है पंद्रह हज़ार। पुरुषों की संख्या में कितनी परसेंट वृद्धि हो रही है, आठ परसेंट, महिलाओं में कितनी हो रही है, दस परसेंट, ठीक है। तो पूछ रहा है कि उस नगर में स्त्रियों की संख्या ज्ञात कीजिए। अब देखिए पुरुषों की संख्या में कितनी वृद्धि हो रही है, आठ परसेंट, महिलाओं की संख्या में दस परसेंट। तो ये तो आपको पता चल ही गया होगा कि दोनों की संख्या में आठ परसेंट का वृद्धि होगा, पुरुष हो चाहे महिला हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा यहाँ पे, चाहे पुरुष हो चाहे महिला हो, दोनों की संख्या में क्या होगा, आपको आठ परसेंट की वृद्धि होगा। महिलाओं की संख्या में दो परसेंट एक्स्ट्रा वृद्धि हो जाएगा, ठीक है। आठ परसेंट अगर इसमें है और दस परसेंट है तो आठ परसेंट तो ये भी बढ़ेगा, यानी एट प्लस टू जो है हो जाएगा। अब देखिए पंद्रह हज़ार क्या है आपका टोटल जनसंख्या है, ठीक है। इसका आठ परसेंट यदि आप बढ़ाएंगे, दोनों की जनसंख्या में आठ परसेंट तो इंक्रीमेंट होगा, ठीक है। दो शून्य से दो शून्य कैंसिल, ये कितना आ जाएगा आपको पंद्रह आठ कितना होता है एक सौ बीस, यानी बारह सौ तो जनसंख्या बढ़ेगा ही बढ़ेगा। अब देखिए वृद्धि टोटल कितना हो जाएगा, ठीक है, ये बारह सौ तो बढ़ेगा ही दोनों में, लेकिन दो परसेंट और स्त्रियों की संख्या में भी वृद्धि होगी। तो यहाँ से आप क्या करेंगे, कुल वृद्धि निकाल लेंगे, ठीक है, कुल वृद्धि निकालेंगे, ठीक है। बारह परसेंट अब निकाल लें इसका, आप क्या करें, बारह परसेंट निकाल लें, तो बारह परसेंट निकालेंगे यदि आप पंद्रह हज़ार का बारह परसेंट, तो क्या दिक्कत है, बारह बटा सौ कर दीजिए, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, ये देखिए आप मल्टीप्लाई करें, बारह पच्चीस साठ, और ये हो गया बारह एकम बारह और तीन हो गया, ये एक तो एक शून्य आ गया, हाँ ठीक है एक शून्य, बारह पच्चीस साठ, हाथ में छः आ गया, बारह एकम बारह, छः का अठारह। अगर आप जो है बारह परसेंट बढ़ाएंगे तो अठारह हज़ार होता, तो मेरे बारह परसेंट बढ़ाना नहीं था, ठीक है, हमको बढ़ाना था कितना, बारह परसेंट एक में बढ़ाना था। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर लिए, सबसे पहले आठ परसेंट बढ़ा लिए, बारह सौ निकल गया, ठीक है। इसको करने की आपको ज़रूरत ही नहीं है यहाँ पे, ऐसे अब बस बारह परसेंट निकाले। अब कुल वृद्धि आप निकाल लीजिए, ठीक है, कुल वृद्धि निकालेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा। देखिए <clears throat> पंद्रह हज़ार पहले जनसंख्या था, बारह से इधर बढ़ा, तो बारह से बढ़ा तो कितना हो गया, देखिए तो दो छः एक कितना हो जाएगा यहाँ पे, दो एक छः, सोलह हज़ार दो सौ। दो परसेंट फिर बढ़ा लें आप इसका, दो परसेंट एक्स्ट्रा तो बढ़ाना ही ना, पंद्रह हज़ार का दो परसेंट, ठीक है, तो पंद्रह हज़ार का दो परसेंट तो तीन सौ आ जाएगा, ठीक है, कितना आ जाएगा, पंद्रह दूना तीस, तीन सौ आ जाएगा, तीन सौ और इंक्रीमेंट कर ले इसमें, तो ये कितना हो गया, पाँच सोलह एक, ठीक है, तो आपको पता हो गया ये, ठीक है। इसके बाद क्या करें, माइनस कर ले और शेष जो है निकाल ले यहाँ से, ठीक है। लेक्चर चूँकि लंबा हो पा रहा है तो इसलिए मेरा कोशिश है कि मैं इसको जो है फिनिश करूँ। मैं बताया क्या है यहाँ पे, देखिए आपको स्टेप बता देता हूँ, आप सॉल्व कर लेना। सबसे फर्स्ट स्टेप में टोटल जनसंख्या दिया है पंद्रह सौ, ठीक है, पंद्रह हज़ार दिया है। पुरुषों की जनसंख्या में आठ परसेंट, महिलाओं में दस परसेंट। तो देखिए आठ परसेंट दोनों में वृद्धि होगी, तो इसका वृद्धि हम सबसे पहले निकाल लें आप, पंद्रह हज़ार का आठ परसेंट कितना हो जाएगा, अब हम अभी हमने कैलकुलेशन किया था, ये कितना आ गया बारह सौ। अब तो आपको पता हो गया कि बारह सौ तो बढ़ेगा ही, लेकिन दो परसेंट और जनसंख्या बढ़ रहा है, तो इसका दो परसेंट और आप निकाल लें, तो इसका दो परसेंट निकाल लें, दो बटे सौ, ठीक है, ये तीन सौ हो गया, यानी महिलाओं की संख्या में और वृद्धि होगा, ठीक है। लेकिन आप ये कुल में निकाले हैं, ध्यान देंगे, ठीक है। अब देखिए तो पहले था पंद्रह हज़ार, ठीक है, अब जो है आपको यहाँ पे दिख ही रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप नेक्स्ट क्या करेंगे, कुल वृद्धि यहाँ से निकाल लेंगे, कितना वृद्धि हुआ, पहले पंद्रह हज़ार था, अभी कितना हो गया। इसके बाद शेष जो है यहाँ से निकाल लेंगे और इसके बाद यहाँ पे आप इसका संख्या बता देंगे। चलिए, अगर आपसे फिर भी सॉल्व नहीं होता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख देंगे, मैं इसको आगे, मैं यहाँ पे अप्रोक्स जो है दो क्वेश्चन जो है स्किप किया हूँ। पहला क्वेश्चन तो मैं सॉल्व ही कर दिया था, तो इसको आप सॉल्व कर लेंगे। चलिए आगे देखिए, ये सिंपल सा छोटा सा क्वेश्चन है, इसे सारे लोग सॉल्व भी कर लेंगे। तीन बटा पाँच को प्रतिशत में बदलना है, मैं क्या बोला था, प्रतिशत में बदलने के लिए क्या करना होता है, सौ से गुना, सौ से गुना कर दीजिए, ये पाँच से दो हो गया, दो से छः, सिक्सटी परसेंट आ गया आंसर, ठीक है। चलिए ऐसे ऐसे भी क्वेश्चन कभी आपसे पूछे जाते हैं एग्जाम में, ठीक है। मैं कंसेप्ट सारा कवर कर दिया हूँ और आप सारा क्वेश्चन जो है सॉल्व कर सकते हैं, कोई इशू आपको नहीं आएगा। नेक्स्ट देखिए, एक परीक्षा है, प्रत्येक अभ्यर्थी ने या तो भौतिकी या तो गणित या दोनों लिए हैं। अब देखिए सेम क्वेश्चन है, ये रिपीट किया है, आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। बता रहा है कोई एग्जाम है, उसमें जो है प्रत्येक अभ्यर्थी नहीं तो क्या लिए हैं, फिजिक्स लिए हैं, नहीं तो आपको मैथमेटिक्स लिए हैं, या तो दोनों लिए हैं। अब दिया है sixty five point eight percent भौतिकी लिए हैं, fifty nine point two percent गणित लिए हैं। यदि कुल अभ्यर्थियों की संख्या दो हज़ार है तो बताइए कि गणित और भौतिकी लेने वाले, आप बताइए सेम जो है क्वेश्चन जो है रिपीट किया है कि नहीं, दो नंबर, ठीक है। ये जो हो गया देखिए, ये फिजिक्स का हो गया, ये मैथमेटिक्स हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या दिया है, फिजिक्स वालों की जनसंख्या कितनी है, देखें सिक्सटी फाइव पॉइंट एट है, और भौतिकी वाले की जनसंख्या कितनी है, सॉरी गणित वाले की जनसंख्या कितनी है, 59.2। अब देखिए आपको क्या निकालना है, कितने हैं जो दोनों लिए हैं, यानी यही बीच वाला तो आपको निकालना है, ठीक है, आप निकाल लेंगे ना, फॉर्मूला आपको पता ही है, ठीक है। आप क्या करेंगे यहाँ पे पी यूनियन एम लिखेंगे, P plus M minus P intersection M, तो यहाँ से पी इंटरसेक्शन एम निकल जाएगा आपका फर्स्ट स्टेप में। ये जैसे ही आप निकाल लेंगे उसके बाद आप जो है टोटल जनसंख्या जो भी दिया है उसका करेंगे तो आपको निकल जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है, इसको आप सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। चलिए ऐसे देखिए आंसर तो दिख रहा है सीधे, ये दो दो कितना हो गया दस जीरो, ये आपका नौ पाँच चौदह एक सोलह, और ये हो गया छः पाँच ग्यारह एक बारह, एक सौ छब्बीस इधर दिख रहा है, उधर भेजेंगे आप तो टोटल कितना है आपको पता ही है, ठीक है। टोटल कितना दिया है आपको एक सौ छब्बीस, ठीक है, एक सौ छब्बीस इधर लिख देंगे और आप क्या करेंगे माइनस करेंगे, ठीक है। तो उसके बाद क्या करेंगे आप दो हज़ार जनसंख्या भी दिया है, percentage दिया है, तो आप इसे सॉल्व कर लेंगे। तो बिल्कुल ईजी है ये, बिल्कुल मतलब समझिए एग्जैक्ट क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, तो आप इसको सॉल्व कर लेंगे। आप सभी को पता ही है कि दो हज़ार टोटल जो जनसंख्या है, अच्छा कुछ लोगों को हो सकता है प्रॉब्लम हो, मैं एक बार और इसको बता ही देता हूँ, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, देख ले, ऐसे तीसरा बार सेम क्वेश्चन रिपीट हुआ है। देखिए मैं यहाँ पे हिंट देता हूँ, ठीक है। देखिए कितना जनसंख्या दिया है, दो हज़ार दिया है। चलिए जनसंख्या दिया है टोटल दो हज़ार, इसका कितना दिया है sixty nine five point eight दिया था। ये कौन थे भौतिकी वाले, तो आप निकाल लें कितने हैं जनसंख्या यहाँ से। फिर आप दो हज़ार का क्या करें फिफ्टी नाइन पॉइंट टू निकाल लें, ठीक है। ये दोनों जब आप सॉल्व कर लेंगे तो ये दोनों को सॉल्व करने के बाद क्या करें, दोनों को ऐड कर दे तो टोटल निकल जाएंगे और माइनस दो हज़ार कर देंगे, ठीक है, तो यहाँ से आपको निकल जाएगा और आप आंसर यहाँ पे कर लेंगे। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उन्नीस सौ संतानवे में एक जो भी है ओवन, ओवन की कीमत पच्चीस सौ रुपये थी, दो हज़ार में उस प्रकार की ओवन की कीमत कितनी हो गई अड़तालीस सौ हो गई। तो बताया कि कितनी वृद्धि हुई, तो आप इजीली बना सकते हैं इस क्वेश्चन को। देखिए क्या दिया है उन्नीस सौ, क्या दिया है क्वेश्चन में आपको, उन्नीस सौ संतानवे में कितनी कीमत थी जी, उन्नीस सौ संतानवे में कीमत थी दो हज़ार, दो हज़ार में इसकी कीमत कितनी हो गई है, यानी ये ईयर की बात कर रहा है अड़तालीस सौ। तो बताया है कि वृद्धि कितनी हुई, तो बता सकते हैं। देखिए वृद्धि कितनी हुई है, ये अड़तालीस सौ में से दो हज़ार घटाएंगे कितना आ गया अट्ठाईस सौ, ठीक है। percentage आपको बताना है, ठीक है। देखिए क्या बताना है यहाँ पे, प्रतिशत बताना है, प्रतिशत बता दीजिए। अट्ठाईस सौ की वृद्धि हुई है कितने पे, दो हज़ार पे, इंटू हंड्रेड, शून्य से शून्य कैंसिल, शून्य से शून्य कैंसिल, दो चौदह, एक, एक सौ चालीस परसेंट की वृद्धि हुई है। सिंपल सा क्वेश्चन था ये, ये आंसर मैच नहीं कर रहा है, कुछ डाटा हमने गलत लिखा है क्या, अच्छा एक सेकेंड, हाँ हम लोग यहाँ पे एज्यूम कर लिए हैं। देखिए उन्नीस सौ संतानवे का क्या लिख लिए हम लोग, दो हज़ार, ठीक है, जबकि दो हज़ार नहीं है, कितना है, पच्चीस सौ है, ठीक है, पच्चीस सौ है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देखिए, चलिए ऐसे दो हज़ार पे रखेंगे तो आपका आंसर यही बनेगा, लेकिन यहाँ पच्चीस सौ आप लिखेंगे। नाइनटीन नाइन्टी सेवन में जो है ओवन की कीमत कितनी है, पच्चीस सौ। अच्छा दो हज़ार में जो है ओवन की कीमत कितनी है, अड़तालीस सौ। इंक्रीमेंट कितना का हो गया, आठ में से पाँच गया तीन, ये दो, तेईस सौ का हो गया इंक्रीमेंट, तेईस सौ कीमत में बढ़ा, कितना परसेंट बढ़ा है, तो कितना था इनिशियल में, पच्चीस सौ था, इंटू कितना हो गया हंड्रेड, दो शून्य से दो शून्य कैंसिल हो गया, ठीक है। यहाँ पे देखिए पचास पच्चीस हो गया, ये पाँच चौके बीस, पाँच छत्तीस जीरो, फिर ये पाँच से यदि करेंगे तो पाँच नौ पैंतालीस, पाँच दो बानवे परसेंट की वृद्धि हुई है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, option A ninety two percent. Next देखिए क्वेश्चन, किसी क्षेत्र में चालीस परसेंट व्यक्ति मधुमेह से पीड़ित है, पच्चीस परसेंट मिर्गी से पीड़ित है, दस परसेंट दोनों से है, तो बताइए कितने परसेंट लोग किसी बीमारी से पीड़ित नहीं है। तो ये भी आप बना सकते हैं। देखिए एक क्या दिया है आपको, मधुमेह, ठीक है, चलिए एक आपको दिया है यहाँ पे मधुमेह, तो एम ए डी लिख देता हूँ, और एक दिया है मिर्गी, इसको मैं एम आई आर लिख दिया, ठीक है। देखिए मधुमेह से कितना दिया है आपको, चालीस परसेंट, ठीक है, फोर्टी परसेंट। उसके बाद देखिए मिर्गी से कितना दिया है, ट्वेंटी फाइव परसेंट लोग पीड़ित हैं, ओके। दोनों से जो है, दोनों से पीड़ित का भी जनसंख्या दिया है कितना, दस परसेंट, यानी बीच वाला भी दे दिया है आपको कि कितना है, दस परसेंट। तो आपको क्या बताना है, जो पीड़ित नहीं है आप बता ही सकते हैं यहाँ से, देखिए वो फॉर्मूला लगाइए, ठीक है, आप यहाँ से बता देंगे, ठीक है। तो इजी सा क्वेश्चन था, सॉल्व कर लेंगे आप लोग, सेम क्वेश्चन था ये, ठीक है। चलिए अब देखिए कुल जनसंख्या तो सौ परसेंट ही होता है ना, सारे लोगों को पता है कुल जनसंख्या कितना होता है, सौ परसेंट होता है, सौ परसेंट होता है कुल जनसंख्या। अब देखिए यहाँ पे ये देखिए क्या दिया हुआ था, चलिए इसे मैं सॉल्व कर देता हूँ। देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है, कुल जनसंख्या कितना होता है, हंड्रेड, अच्छा माइनस ये मधुमेह से पीड़ित होने वाला कितने हैं, देखिए चालीस परसेंट तो इसमें भी इंक्लूड है ना, केवल ये नहीं है। दस परसेंट माइनस कर दीजिएगा तो केवल मधुमेह वाले निकल जाएंगे, तो ये तीस हो जाएंगे, ठीक है। प्लस ये पच्चीस परसेंट जो दिया है ये केवल मिर्गी वाले नहीं है, इसमें ऐड है ये भी, तो चालीस माइनस पच्चीस माइनस दस कर दीजिएगा तो ये पंद्रह हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, बस आपका आंसर निकल गया, ठीक है। और दोनों वाले कितने हैं, तो दोनों वालों को भी ऐड कर दीजिए, दोनों वाले कितने हैं, दस हैं, ठीक है, इस इनको भी ऐड करना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ से आपको पूछ रहा है कितने ऐसे हैं जिनको कोई बीमारी ही नहीं है, तो सौ माइनस तीस दस चालीस और ये पचपन हो गया, यानी कितना हो जाएगा, पैंतालीस परसेंट दोनों से नहीं पीड़ित होंगे, ठीक है। तो ऐसे आप सॉल्व कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं होती है। चलिए एक और क्वेश्चन यहाँ पे दिख रहा है, देखिए किसी गांव की आबादी का पाँच बटा नौ भाग पुरुष है, यदि तीस परसेंट पुरुष विवाहित है तो कुल आबादी में अविवाहित महिलाओं के प्रतिशत बताइए, ठीक। अब कुछ लोगों को दिक्कत होगा, चलिए मैं इस क्वेश्चन को जो है सॉल्व कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे क्या दिया है, क्या दिया है आपको यहाँ पे, कोई गांव है उसमें पाँच बटा नौ भाग पुरुष है, ठीक है, ठीक है, फाइव बाई नाइन भाग इसके क्या है, पुरुष है किसी गांव में, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आप लिख दे पहले पाँच बटे नौ भाग क्या हो गए, पुरुष हो गए, कितने, पुरुष, ठीक है। इसका मतलब हुआ, देखिए यहाँ तो इतना आपको समझ में आ गया हो कि नौ टोटल है, इसमें से पाँच पुरुष है, ठीक है, तो पुरुष कितने हैं जी, पाँच यूनिट है। यहाँ से महिलाएं कितनी हो जाएगी, महिलाएं कितनी हो जाएगी, चार हो जाएंगी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए तीस परसेंट पुरुष इसमें विवाहित हैं, ठीक है, तीस परसेंट पुरुष क्या है, विवाहित है, ये आपको दिया हुआ है, देखिए चौदह, हाँ ठीक है, तीस परसेंट ही दिया है। तो विवाहित कितने हैं इसमें, विवाहित तीस परसेंट है। तीस परसेंट का मीनिंग भी आप सभी को पता ही है, तीस बटे अगर सौ लिखेंगे, ठीक है, तीस परसेंट का मीनिंग मैं, आप इसको दूसरे तरीके से बना सकते हैं। देखिए तीस बटा सौ लिखेंगे आप, तो कितना हो गया, तीन बटे दस, ठीक है, तीन बटे दस क्या है इसमें, विवाहित है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे, ठीक है आपको। अब देखिए, अब हम क्या करते हैं, ऐसे क्वेश्चन को अप्रोच जो है दो तरीके से कर सकते हैं। ये तो आपके क्वेश्चन में दिया है, ठीक है, अब पूछा है आपसे क्या कि आप बताइए कि अविवाहित महिलाओं की संख्या कितनी है, ठीक है, ये आपको क्वेश्चन में गिवन है। अब ऐसे क्वेश्चन को आप जो है सॉल्व करने के लिए क्या कर सकते हैं, देखिए यहाँ पे नाइन दिख रहा है ना हमको, नाइन दिख रहा है, तो हम क्या करते हैं, ऐसे डाटा को एज्यूम कर लेते हैं कि ये जो आपको नीचे दिख रहा है, ठीक है, ये क्या करे, उससे कैंसिल हो जाए। तो हम लोग क्या करते हैं, देखिए दो तरीके से इसको बनाते हैं। पहला तरीका हम लोग क्या कर लेते हैं, माना कि, ठीक है, टोटल जनसंख्या हम लोग मान लेते हैं कि उस गांव का नौ सौ होगा, ये हम लोग एज्यूम कर लेते हैं, हम लोग को पता नहीं है। अब बताइए नौ सौ हम क्यों एज्यूम किया, सौ क्यों नहीं एज्यूम किया, हम लोग तो सौ एज्यूम करते हैं, क्योंकि यहाँ हमको नाइन दिख रहा है, ठीक है, तो इसलिए हम क्या किए हैं, नौ सौ एज्यूम कर लिया है, क्योंकि वो डाटा जो है हमारा एग्जैक्ट आ जाए, <clears throat> ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए पुरुषों की संख्या क्या हो जाएगी, यहाँ से दिया है आपको पाँच बटा नौ, तो नौ सौ का कितना कर दें आप, पाँच बटा नौ, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए नाइन से कट गया, वन जीरो जीरो, यानी पुरुष का जनसंख्या कितना आ गया, पाँच सौ। अब महिलाएं तो यहाँ से निकल ही जाएंगी आपको, महिलाएं की जनसंख्या क्या हो जाएगा आपका, नौ सौ माइनस पाँच सौ कितना हो जाएगा, चार सौ, कोई दिक्कत नहीं होगा यहाँ तक आप लोग को, ठीक है। अब देखिए <clears throat> महिलाओं का संख्या यहाँ पे चार सौ निकल गया, पुरुषों का कितना निकल गया, पाँच सौ। अब आपके क्वेश्चन में क्या दिया है कि जितने भी पुरुष हैं उसमें से तीस परसेंट विवाहित हैं, तो पाँच सौ का तीस परसेंट यदि आप निकालेंगे, तीस बटे सौ हो जाएगा, दो शून्य से दो शून्य कैंसिल, यानी कितने विवाहित है पुरुष, एक सौ पचास पुरुष विवाहित है। सिंपल सी कहानी ये हो गई कि एक सौ पचास पुरुष यदि विवाहित है तो महिलाएं भी कितनी विवाहित होगी, एक सौ पचास ही महिलाएं विवाहित होगी, ये तो कॉमन सेंस की बात है। तो एक सौ पचास महिलाएं भी विवाहित होगी। क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि अविवाहित महिलाओं की संख्या बताएं, तो सिंपल से क्या कर देंगे, चार सौ माइनस एक सौ पचास।
आपका आंसर क्या बन जाएगा, दो सौ पचास। दो सौ पचास क्या हो गया, दो सौ पचास महिलाएं अविवाहित है, ठीक है। आप देखें क्वेश्चन कहाँ गया, तो ये percentage पूछ रहा था तो percentage निकाल लें, क्या दिक्कत है। दो सौ पचास महिलाएं अविवाहित है, कितने में, नौ सौ में, इंटू हंड्रेड, निकल गया आपका percentage, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से देखें दो शून्य से दो शून्य कैंसिल, ये हो गया आपको नौ, नौ दूनी अट्ठारह, नौ त्रि होता सत्ताईस, तो नौ दूनी अट्ठारह हो गया, और इस सात जीरो यानी नौ सते तिरसठ, और फिर सात, तो लगभग ये twenty seven point seven percent आ गया। देख लें ये आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। सभी को समझ में आया होगा। देखिए मैं क्या किया, एज्यूम कर लिया कि ठीक है, माना कि जो है नौ सौ लोग टोटल है, तो पुरुष की जनसंख्या कितना दिया था, पाँच बटा नौ, तो नौ सौ का पाँच बटा नौ निकालेंगे तो कितना आ गया, पाँच सौ। अब पुरुष जब पाँच सौ निकल गए तो महिलाएं निकल ही जाएगी, नौ सौ माइनस पाँच सौ कितनी हो गई, चार सौ, ठीक है। अब आपको पता है कि पुरुष जो है तीस परसेंट विवाहित है, तो पाँच सौ का यदि तीस परसेंट हम लोग निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ पचास आ जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब एक सौ पचास चूंकि पुरुष विवाहित है तो महिलाएं भी उतनी विवाहित होगी, तो चार सौ माइनस एक सौ पचास हम कर लिए तो दो सौ पचास। यदि पूछता है कितनी महिलाएं अविवाहित है तो आंसर यही हो जाता है आपका। लेकिन आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा है, कितने परसेंट, तो दो सौ पचास महिलाएं जो है अविवाहित है, टोटल कितने हैं नौ सौ, हम रखे तो ये सत्ताईस दशमलव सात आ गया। जो मैं पहला तरीका बता रहा था यहाँ से भी आप बना सकते हैं, ठीक है, ठीक है, इससे भी आप सॉल्व कर सकते थे। देखिए पाँच बटा नौ है, पुरुष पाँच, महिलाएं कितनी हो गई चार। अब पुरुष कितने विवाहित थे जी, इसमें तीस परसेंट, यानी देखिए पाँच का तीस परसेंट आप निकालिएगा तो कितना आ जाएगा, वन पॉइंट फाइव आ जाएगा, ठीक है। निकालिए पाँच का तीस परसेंट, तीस बटे सौ, तो ये वन पॉइंट फाइव आ जाता। तो देखिए वहाँ पे वन पॉइंट फाइव यदि पुरुष विवाहित थे, ठीक है, तो महिलाएं भी कितनी हो जाती, चार में से आप माइनस कर देते वन पॉइंट फाइव, तो कितना आ जाता, दो पॉइंट फाइव महिलाएं क्या हो जाती, अविवाहित हो जाती। तो दो पॉइंट फाइव महिलाएं अविवाहित, और टोटल है कितना जनसंख्या, नाइन है, ठीक है, इंटू क्या कर देते हंड्रेड, आपका आंसर आ जाता, ठीक है। तो आपका आंसर यहाँ से भी बन जाता, ठीक है, वही सेम है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। अब सेम क्वेश्चन है ये, इसको हम लोग सॉल्व किए हैं, आप लोग डायरेक्ट इसको कर सकते हैं। चीनी के मूल्य में पच्चीस परसेंट की वृद्धि हुई है तो उपभोक्ता को अपने खपत में कितना कम करना होगा तो उसका खर्च नहीं बढ़े। तो इसके लिए मैं एक डायरेक्ट तरीका भी बताया था, नहीं तो मैं एक और मेथड आपको बताया था, ठीक है। नहीं तो आप डायरेक्ट यहाँ से फार्मूला भी अप्लाई कर सकते हैं, जो हमने फार्मूला आपको बताया था। यहाँ पे वृद्धि हुई है तो आपको क्या करना है, ऐड करना था। देखिए पच्चीस है, वृद्धि हुआ था कितना, पच्चीस परसेंट का, तो सौ में पच्चीस ऐड करते थे, एक सौ पच्चीस इंटू हंड्रेड आपका आंसर आ गया। पच्चीस पच्चीस बीस, आपका डायरेक्ट आंसर क्या आ गया, बीस परसेंट। चलिए आप नहीं चाहते तो आप इसको ऐसे भी सॉल्व कर सकते थे। पच्चीस परसेंट का मीनिंग क्या होता है जी, हमने बताया था आपको एक बटा चार। इसका मतलब चार का पच्चीस परसेंट एक होता है, यानी चार से बढ़ के पाँच हो गया था, यानी खपत अब पाँच से आपको, सॉरी यहाँ पे क्या था, चीनी का मूल्य पच्चीस परसेंट बढ़ा था, हाँ ठीक है, तो चार से पाँच हो गया था, तो खपत में कितना कमी करना पड़ता, पाँच से चार करना पड़ता। तो देखिए कमी कितना करना पड़ा, एक का कितने पे, पाँच पे, इंटू हंड्रेड, आपका आंसर कितना आ गया, ट्वेंटी परसेंट। ठीक है, तो उस मेथड को आप ध्यान में रखेंगे, आपके लिए काफ़ी जो है फायदेमंद साबित होगा। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। बाकी फॉर्मूला जो मैं बताया कि जो भी वृद्धि होता है ऊपर लिखते हैं और एक्स प्लस हंड्रेड और इंटू हंड्रेड, तो आपका आंसर आ जाता है यहाँ से भी। तो ये दोनों तरीका आपके लिए है। तो चलिए हम लोग प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन आए हुए थे यहाँ पे हम लोग देखें, BPSC में जो क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है, उसके अलावा बिहार जो है सीजीएल में क्वेश्चन पूछे गए थे, कुछ SI के क्वेश्चन हम लोग देखें, और ऐसे ही क्वेश्चन आपसे इस एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो लगभग हम लोग सारे टाइप कवर किए। फिर भी आपसे यदि कोई क्वेश्चन सॉल्व नहीं होता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। बाकी टेलीग्राम का मैं लिंक यहाँ पे प्रोवाइड कर दूंगा आप सभी को, ठीक है, तो टेलीग्राम वगैरह पे भी आप जो है क्वेश्चन वहाँ पे आप सेंड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए हम लोग इस लेक्चर को जो है समाप्त करते हैं। देखिए इस लेक्चर में हम लोग क्या क्या देखे थे एक बार डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। तो इस लेक्चर में हम लोग देखें बिल्कुल जीरो से हम लोग स्टार्ट किए, ठीक है। percentage क्या होता है, ठीक है, percentage का सिंबल से हम लोग स्टार्ट किए थे, यानी जिनको कुछ नहीं आता है। फिर हम लोग यहाँ पे कुछ बेसिक कंसेप्ट देखें, यानी फ्रैक्शन से percentage में कैसे बदलेंगे, percentage से फ्रैक्शन में कैसे बदलेंगे। फिर हम लोग कुछ टाइप ऑफ क्वेश्चन देखें यहाँ पे, ठीक है, इसमें हम लोग लगभग दस टाइप जो है क्वेश्चन देखें यहाँ पे। इसके बाद हम लोग उसका प्रैक्टिस भी किए और साथ साथ यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी लगाए। तो ये आपका कंप्लीट हुआ percentage चैप्टर। आप इसको जो है इस वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें और साथ ही आप लोग जो है इसको सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें, ठीक है, ताकि जो है मैक्सिमम से मैक्सिमम लोग इसका जो है लाभ उठा सके। तो इस लेक्चर में इतना ही रखेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।